Hello student, myself Tarachand, team math CLC Sikar. आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी मिड सेस डीटीएस का पेपर नंबर सिक्स। इसके अंदर हमारे मैथ्स के अंदर जो टॉपिक कवर्ड है उसके अंदर सबसे पहला टॉपिक है हमारा application of derivative, indefinite integration, statistics and reasoning. ठीक है, तो मेनली आपका ये जो पेपर है वो इन्हीं दो टॉपिक के ऊपर डिपेंडेंट है। ठीक है, क्योंकि स्टेट और रीजनिंग वाला जो टॉपिक्स है उससे सिर्फ JEE मेंस में क्वेश्चंस आते हैं और सिंपल क्वेश्चंस आते हैं, इसलिए एक एक क्वेश्चन दोनों का पेपर में लिया गया है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इस पेपर का सॉल्यूशन किस तरीके से किया जाएगा। तो इसके अंदर हमारा जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन, वो क्या है उसके बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है जो हमारा, उसके अंदर देखिए हमें क्या पूछा गया है। The angle at which the curve y बराबर k e to the power k x intersect the y axis. Means आपको ये जो कर्व है, ठीक है ना, ये y x को किस एंगल पे इंटरसेक्ट करता है। ठीक है, तो इसका क्या मीनिंग हुआ, देखो ये जो भी कर्व होगा, ठीक है, y axis को ये किसी न किसी एक पॉइंट पे कट करेगा। फॉर एग्जांपल इसका ग्राफ कुछ इस तरीके से है। तो इसका मीनिंग ये हुआ कि जब ये y axis को कट कर रहा है जिस पॉइंट पर, ठीक है, अगर उस पॉइंट के ऊपर अगर आप एक टेंजेंट ड्रॉ करते हो, ठीक है, तो वो जो टेंजेंट है वो y x के साथ में कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, वो एंगल हमें कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो मान लेते हैं कि ये जो टेंजेंट है कर्व के उस पॉइंट पर y x के साथ में अल्फा डिग्री का एंगल बना रही है। ठीक है, ये हमें पता है x अक्ष और y अक्ष के बीच का एंगल 90 डिग्री का होगा और इस एंगल को मान लेते हैं थीटा है। अब देखिए हम ये अल्फा कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले देखिए हमें यहां पर क्या करना होगा, हमें इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स चाहिए होंगे। तो क्योंकि ये जो पॉइंट है ये हमारा y अक्ष के ऊपर स्थित है, तो यहां पर जो x coordinate होगा हमारा वो क्या होगा, जीरो होगा। ठीक है, x को अगर मैं जीरो पुट करूंगा इस कर्व की इक्वेशन के अंदर, तो y बराबर k e की पावर के x। ठीक है, ये जो कर्व है इसमें x को अगर जीरो पुट कर दे तो y बराबर आएगा k into e to the power zero, और e to the power zero one होता है, तो ये हो जाएगा हमारा k। अब आगे बात करते हैं, तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स आगे हमारे पास में जीरो कॉमा के। ठीक है, नेक्स्ट काम देखो अपन क्या करेंगे, अपन ये जो कर्व अपने को दे रखा है इस कर्व की हेल्प से इस टेंजेंट की स्लोप निकालेंगे। ठीक है, और टेंजेंट की स्लोप कैसे निकालते हैं हमें पता है, हमें इस कर्व को डिफ्रेंशिएट करना होगा। तो यहां से हमें मिलेगा dy by D x बराबर K into e की पावर के एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होगा, सबसे पहले तो e की पावर x का डिफरेंशिएशन e की पावर x, इसके बाद के एक्स का डिफरेंशिएशन होगा अपने पास में k और x का हो जाएगा 1। ठीक है, टेंजेंट की स्लोप के लिए अपन क्या करते हैं, उस पॉइंट, वो जो पॉइंट होता है आपका टेंजेंट और कर्व का, वो पॉइंट यहाँ पे पुट करते हैं तो हमें टेंजेंट की स्लोप मिलती है m। तो m का मान कितना आएगा यहाँ से, m बराबर, ये पॉइंट जब इसमें पुट करेंगे मींस x की जगह पे आप जीरो पुट कर दीजिए तो ये आएगा देखिए k, यहाँ पर भी k और ये e to the power zero again one हो जाएगा। सो m बराबर आ गया k square. ठीक है, लेकिन ये जो k square आया ये किसकी स्लोप है, ये टेंजेंट की स्लोप है, और टेंजेंट की स्लोप है that means ये है हमारे पास में value of tan theta will be equal to k square. लेकिन देखिए बच्चों, हमें थीटा नहीं निकालना है, हमें यहाँ पे क्या निकालना है, हमें अल्फा निकालना है। तो अल्फा की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो हमें पता है देखिए इस ट्राइंगल की हेल्प से, क्योंकि ये एंगल 90 डिग्री का है तो अल्फा प्लस थीटा जो होगा वो भी कितना होगा बच्चों हमारा 90 डिग्री, और अल्फा प्लस थीटा 90 है तो थीटा की जगह पर हम सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं क्या, 90 डिग्री माइनस अल्फा। तो ये थीटा की वैल्यू यहां पर सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। तो जैसे ही यहां पर हम थीटा की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, इसको मैं यहीं पे लिख रहा हूं, देखिए tan theta की जगह पुट कर दीजिए 90 minus alpha will be equal to कितना हो जाएगा, के स्क्वायर। तो यहां से आपको क्या मिलेगा देखिए tan 90 माइनस थीटा क्या होता है, that is cot theta, so this will be equal to cot alpha will be equal to k square. तो अल्फा की वैल्यू कितनी आएगी बच्चों यहां से, कॉट इनवर्स के स्क्वायर, और यही है हमारा आंसर। ठीक है, हमसे अल्फा ही पूछा गया था, सो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा हमारा वो होगा सेकंड ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर देखिए हमें क्या पूछा गया है, अभी बात करते हैं। देखो हाँ, क्वेश्चन नंबर टू के अंदर क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर टू के अंदर आपको दिया गया था minimum value of the polynomial this. देखिए आपको एक पॉलिनोमियल दिया गया है x into x plus one into x plus two, यहीं तक है बच्चों क्वेश्चन। ठीक है, इसके बाद में आगे इधर लिखा गया है x plus three. ठीक है, बाकी आप हिंदी में देख सकते हो, ये सारी टर्म्स आपको यहां पर एक साथ लिखी हुई दिखाई दे रही है।
तो हमें इस पॉलिनोमियल का मिनिमम वैल्यू निकालना है, ठीक है ना। मिनिमम वैल्यू का क्या मतलब हुआ कि x की कोई भी वैल्यू पॉलिनोमियल के अंदर डोमेन क्या होती है हमारी, ऑल रियल नंबर, कोई भी x हो सकता है। तो जब हम इसके अंदर x की वैल्यूज पुट करेंगे, ठीक है, तो अगर मैं इसको y ले लूं या इसको f of x ले लूं, तो इस f of x की मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है, यही बच्चों हमें कैलकुलेट करना है यहाँ पर, ठीक है। सो चलिए देखते हैं कि कैसे कैलकुलेट होगा। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं, देखो कैसे करेंगे इसको। एक काम करते हैं, देखिए ये सिमेट्रिक टर्म्स है हमारे पास में x, x plus one, x plus two, x plus three, तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर लेते हैं और इसको इसके साथ। तो देखिए क्या मिलेगा हमें, x square plus three x, पहली और चौथी को अगर मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा x square plus three x. ऐसे ही सेकंड और थर्ड को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा x square plus three x plus two. ये जो चार फैक्टर थे यहां से हमारे पास में दो फैक्टर बन गए हैं, ठीक है। अच्छा ये आ, हमने ऐसा इसीलिए किया था क्योंकि देखिए यहाँ पर ये दोनों टर्म क्या बन रही है अपने पास में, सेम आ रही है, ठीक है। तो एक काम करते हैं आगे, x square plus three x, इसके अंदर वन जोड़ देते हैं और वन घटा देते हैं, और ऐसे ही आगे जो टू लिखा गया है उस टू को लिख देते हैं अपन वन प्लस वन। इससे क्या होगा, इससे बन जाएगा देखो बच्चों ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर, ये a है तो ये भी a होगा, और ये देखो अगर b है तो ये भी b है। तो यहां पर देखो ये फॉर्मूला बन जाएगा आपके पास a minus b into a plus b, और ये हमें पता होता है क्या होता है, a minus b into a plus b होता है x square plus three x plus one का whole square minus one, f of x will be equal to. अब देखो आगे कैसे करेंगे, ठीक है, हमने यहां तक कर लिया, इसको परफेक्ट बना लिया। तो देखिए हमें एक चीज पता होती है कि अगर कोई भी नंबर अगर परफेक्ट स्क्वायर होता है तो वो नंबर हमेशा पॉजिटिव होता है, ठीक है, वो नंबर हमेशा पॉजिटिव होता है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो वैल्यू है इसके अंदर वाला जो नंबर है, चाहे ये नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, ये क्वांटिटी हमेशा ही आपके पास में कैसी रहेगी, पॉजिटिव रहेगी। ये जीरो भी हो सकती है, ठीक है, अगर इसकी वैल्यू जीरो हो गई तो ये जीरो भी हो सकती है या पॉजिटिव होगी। हमें इस एक्सप्रेशन की मिनिमम वैल्यू निकालनी है, तो ये मिनिमम वैल्यू कब निकलेगी, कब होगी, जब ये जीरो हो जाएगा और minus one, so that will be equal to minus one. क्या ये आंसर हमेशा सही होगा? तो हमेशा सही नहीं होगा बच्चों, ध्यान रखिएगा। यहां पर सही होगा, आपको चेक करना होगा कि ये जो क्वाड्रेटिक है, क्योंकि हमें पता है कि ये कौन सा एक्सप्रेशन है क्वाड्रेटिक, तो क्या इसकी वैल्यू जीरो हो सकती है क्या, ठीक है। तो जीरो कब होती है किसी भी क्वाड्रेटिक की वैल्यू जब उसका डिस्क्रिमिनेंट क्या हो, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो। मींस जीरो होने का मतलब क्या है कि वो एक्सप्रेशन जीरो कब होता है, जब उसके जीरोज होते हैं, और उसके जीरोज मींस उसके रूट्स होते हैं, और किसी भी क्वाड्रेटिक के रूट्स कब होते हैं, जब उसका d greater than equal to zero हो। तो इसका d कितना आ रहा है बच्चों, यहां से अगर आप चेक करेंगे तो nine minus four that will be equal to five, so this will be greater than zero. ठीक है, ग्रेटर देन जीरो है that means इसके रूट्स आएंगे, और इसके रूट्स आएंगे that means इसकी वैल्यू जीरो हो सकती है, और अगर ये जीरो हो गया तो इसका मिनिमम मान जीरो ही होगा। सो जीरो माइनस वन यही होगा हमारा सही आंसर, that is minus one. लेकिन ध्यान रखिएगा बच्चों, अगर इसका डी नेगेटिव होता, ठीक है, अगर क्वाड्रेटिक का डी नेगेटिव होता तो उस केस में इसका मिनिमम मान जीरो नहीं होता, फिर इसका मिनिमम मान क्या होता, वो आपके पास में होता minus D by four A. ठीक है ना, आप सबको पता है एक क्वाड्रेटिक की जो रेंज होती है, ठीक है ना, वो यहां से लेकर के यहां तक होती है। ठीक है, minus D by four A से इनफाइनाइट। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड के बारे में। क्या है देखिए question number third, if a variable tangent to the curve x square y बराबर c cube makes intercept a b on x and y axis respectively, then the value of a square b। ठीक है, तो a square into b का प्रोडक्ट क्या होगा ये हमें निकालना है। देखिए एक अपने को टेंजेंट की इक्वेशन लिखनी है, ठीक है, और वो टेंजेंट की इक्वेशन x x और y x पर इंटरसेप्ट दिए हुए हैं आपको a और b के कट कर रही है। ठीक है, तो हमें बात करनी है, ठीक है, कि ए स्क्वायर बी का प्रोडक्ट क्या होगा। सी के फॉर्मेट में ऑप्शंस दिए गए हैं हम लोगों को, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो क्योंकि ये जो कर्व है ये एक, जैसे हम टू डी में पढ़ते हैं उनमें से कोई सा भी कर्व नहीं है, तो अपन एओडी की हेल्प से, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव की हेल्प से इसके अंदर पहले टेंजेंट की इक्वेशन निकालते हैं। ठीक है, फिर बात करेंगे उसमें ए और बी का यूज कैसे करना है। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने इसको डिफ्रेंशिएट किया, और इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा तो देखिए मेरे सामने क्या आएगा, two x into y, x square का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो two x y plus y का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये आ जाएगा d y by d x, और सी क्यूब का डिफ्रेंशिएशन x के रेस्पेक्ट में जीरो। क्लियर? तो यहां से देखिए d y by d x कितना आएगा, d y by d x बराबर minus two x y divide by x square. X को काट दीजिए क्योंकि जीरो अपॉन जीरो नहीं रह सकता, ठीक है, तो उसको काट देंगे तो पीछे बचेगा minus two y divide by x. ठीक है, तो अपन एक काम करते हैं, टेंजेंट की इक्वेशन लिखते हैं, ठीक है ना, x कॉमा वाई पॉइंट पर ही, ठीक है ना, माना कि वो टेंजेंट की इक्वेशन x कॉमा वाई से पास कर रही है, ठीक है, तो उसकी इक्वेशन क्या होगी देखिए, capital Y minus small y, ठीक है ना, क्योंकि इस पॉइंट से पास कर रही है, so y minus y one equal to slope of the tangent that is minus two y divide by x और into capital X minus small x. तो ये हमारे पास में एक जनरल इक्वेशन हो गई इस कर्व के लिए टेंजेंट की। क्लियर है? अब देखो अगर ये टेंजेंट हमारी एक्स अक्ष पर ए लेंथ का इंटरसेप्ट कर रही है, ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि जब ये टेंजेंट आपकी एक्स अक्ष को कट करेगी, ठीक है ना, वहां तो ये ए कोमा जीरो से पास करेगी। तो इस इक्वेशन को हम ए कोमा जीरो से पास करवा देते हैं, मींस इस कैपिटल वाई की वैल्यू, ठीक है ना, यहाँ पर वेरिएबल टर्म्स क्या है, कैपिटल वाई और कैपिटल एक्स, तो उसकी जगह पर आपको ए कोमा जीरो पुट करना है। तो यहाँ पर जीरो पुट करेंगे, सो जीरो माइनस वाई बराबर minus two y divide by x into capital X की वैल्यू कितनी है, ए माइनस स्मॉल एक्स। कितना आ रहा है देखो, y से y cut जाएगा, माइनस से माइनस साइन कट जाएगा, तो इधर आएगा x by two plus x बराबर a। तो यहां से a की वैल्यू मिल जाएगी हम लोगों को कितनी, थ्री एक्स बाई टू। तो ये तो हो गया हमारे पास में a, ठीक है। ऐसे ही सिमिलरली अपने को क्या करना है, यहां से यहां से अपने को y की वैल्यू निकालनी है। और आइए देखते हैं y की वैल्यू क्या करेंगे। Y के लिए क्या है, y क्या है हमारे पास में, y means b क्या है, तो b है अपना yx पर इंटरसेप्ट, मींस जब ये टेंजेंट आपकी yx को कट करेगी तो वहां x coordinate zero होगा और y intercept आपको दिया हुआ है b, मींस ये टेंजेंट जीरो कॉमा बी से भी पास कर रही है, तो इसको जीरो कॉमा बी से पास करवाते हैं, देखते हैं क्या आ रहा है। देखिए y की जगह पुट कर दीजिए b माइनस वाई बराबर कितना आएगा यहां से, minus two y divide by x, x को जीरो पुट कर दीजिए माइनस एक्स, ऐसा ही होगा। इसको इससे काट दीजिए, x x cut जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सो b बराबर टू वाई, उधर से y इधर आ गया प्लस वाई हो गया, so that will be equal to three y, ठीक है। तो यहां से हमारे पास में a की वैल्यू आ गई three x by two, b की वैल्यू आ गई थ्री वाई। अब देखो हमसे पूछा क्या गया है क्वेश्चन में, हमसे पूछा गया है ए स्क्वायर इंटू बी की वैल्यू, ठीक है। ए स्क्वायर कॉमा बी कितना आएगा यहां से, ए की वैल्यू कितनी है अपने पास में three x by two, so that is nine x square divide by four, ठीक है, nine x square divide by four, और बी की वैल्यू कितनी है बच्चों थ्री वाई। ये आ जाएगा आपके पास में twenty seven by four into x square comma x square into y, ठीक है। और एक्स स्क्वायर इंटू वाई की वैल्यू कितनी है बच्चों, सी क्यूब, तो वो सी क्यूब यहाँ पुट कर दीजिए, so twenty seven by four c cube, ठीक है। तो ये होगा बच्चों आपका आंसर। ऐसा कौन सा ऑप्शन है, ऐसा है बच्चों हमारे पास में थर्ड ऑप्शन, ठीक है। अच्छा, एक्स स्क्वायर इंटू वाई, क्या ये वही एक्स स्क्वायर वाई है? तो बिल्कुल, क्योंकि हमने क्या किया था, इसी पॉइंट पे देखो स्लोप ली थी और इसी पॉइंट पर हमने टेंजेंट की इक्वेशन लिखी थी। That means ये जो होगी आपका जैसा भी कर्व होगा इसी पॉइंट पर होगी, तो ये एक्स कॉमा वाई वही है जो इस कर्व को भी सेटिस्फाई करेंगे, इसलिए यहां पर हम क्या पुट कर सकते हैं, सी क्यूब पुट कर सकते हैं।
क्लियर है सभी को? ध्यान से देख लीजिए दोबारा इस सॉल्यूशन को, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर में देखो हमसे क्या पूछा गया है, एक सेकेंड। क्वेश्चन नंबर फोर में आते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर आपको एक फंक्शन दिया गया है एफ ऑफ एक्स बराबर four x cube minus x square minus two x plus one and g x आपको एक फंक्शन दिया गया है minimum of f of t इस इंटरवल के लिए और थ्री माइनस एक्स जब एक्स आपका वन से टू के बीच में है। तो आपको निकालना है value of g of one by four, g of three by four and g of five by four, ठीक है। लेकिन देखो यहां पर ये जो मिनिमम लिखा गया है, ये टी लिखा गया है, इन सब का क्या मतलब है और कैसे ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले तो देखो, क्योंकि मिनिमम और मैक्सिमम की जब भी बात होगी, ठीक है, तो हम एक काम करते हैं हमेशा, ठीक है ना, इसको देखते हैं कि ये कब मिनिमम होगा कब मैक्सिमम होगा। उसके लिए हमने इसका डिफ्रेंशिएशन किया तो हमें मिला यहां से कितना, देखो four into three that will be twelve x square minus two x और माइनस टू, ठीक है। इसमें से देखो टू कॉमन आ रहा है, टू को कॉमन ले लीजिए तो पीछे बचेगा three six x square minus x minus one, ऐसा आएगा। ऐसा आने के बाद में देखिए इसके फैक्टर्स हो रहे हैं six x square minus x minus one, इसके फैक्टर्स कर लेते हैं तो ये आएगा देखो two into three x plus one into two x minus one. एक बार चेक कर लो, six x square minus three plus two is minus one and again minus one. इसका क्या मतलब हुआ देखो, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो एफ वाला जो फंक्शन है वो एक क्यूबिक इक्वेशन है, माइनस वन बाई थ्री और वन बाई टू, ये दोनों इसके क्रिटिकल पॉइंट्स हैं, ठीक है ना। इधर पॉजिटिव होगा, इधर नेगेटिव होगा, इधर ये फिर से पॉजिटिव होगा। तो इसका क्या मतलब हुआ देखो कि माइनस वन बाई थ्री से पहले तो ये फंक्शन आपका इंक्रीजिंग है, मतलब बढ़ रहा है, ठीक है ना। अभी इसके ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा उससे हमें कोई मतलब नहीं है, बट इतना जरूर है कि बढ़ रहा है। फिर वन बाई थ्री से वन बाई टू के बीच में घटेगा और इसके बाद में फिर से वापस प्लस साइन का मतलब फिर से वापस इंक्रीज होगा, ठीक है। तो ये जो क्यूबिक इक्वेशन है, अभी हम gx के बारे में कोई बात नहीं की है, अभी सिर्फ हमने ये देखा है कि f वाला जो फंक्शन है वो कब इंक्रीजिंग होगा और कब डिक्रीजिंग होगा। होगी बात क्लियर। अब आते हैं देखो अपने क्वेश्चन के ऊपर gx के लिए। gx में आपको लिखा गया minimum of f of t when zero से x के बीच में होगा t, ठीक है, और x का इंटरवल है जीरो से वन के बीच में। अच्छा ध्यान से देखो बच्चों, यहां पर है माइनस वन बाई थ्री, ठीक है, तो जीरो कहां पर होगा, क्योंकि ये है आपके पास में आगे चल करके वन बाई टू, ठीक है। तो जीरो जो होगा वो इन दोनों के बीच में होगा कहीं पर भी, ठीक है ना, जीरो इन दोनों के बीच में होगा, मान लेते हैं यहां पर है, ठीक है। अब कोई कहेगा कि क्या हम इसके आगे नहीं मान सकते, तो मान सकते हो, हमें इस एक्स से कुछ लेना देना ही नहीं है, ठीक है। हमें इतना पता है कि जीरो जो पॉइंट होगा वो वहां पर लाई कर रहा है जहां पर हमारा फंक्शन डिक्रीज कर रहा है, ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्लियर। दूसरा पॉइंट, जीरो हमने इसलिए देखा क्योंकि हमें जीरो से वन में बात करनी है। वन कहां पर होगा, वन वन बाई टू से आगे होगा, मीन्स इससे आगे कहीं पर भी हो, चाहे यहां हो चाहे इधर हो, मान लेता हूं कि मैं वन यहां पर है मेरे पास, ठीक है। तो एक्चुअली मेरे पास में जीरो मैंने यहां पे लिया, वन मैंने यहां पे लिया, मीन्स मेरा ये ग्राफ है, ठीक है ना। एक्स जब जीरो से वन के बीच में है तो ये ग्राफ है, क्लियर है सभी को। अब देखो gx का क्या मतलब हुआ, gx minimum of f of t when when x belong to zero से वन। अब देखो अपने को पूरा आ, करने की जरूरत नहीं है, अपने को बात करनी है। देखो g of one by four, ठीक है ना, तो g of one by four जो होगा, क्योंकि x आपके पास में यहां पे लाई कर रहा है, इसका मतलब इससे निकलेगा, that means वो minimum of f of one by four, ठीक है ना। अच्छा, minimum of f of t, ठीक है ना, एफ ऑफ टी का जो मिनिमम वैल्यू होगा, ठीक है ना, आ, वहां पर लाई करेगा आपका g of one by four, ठीक है। G of three by four, g of three by four भी इसी में होगा, वो भी आपको लेना है बच्चों minimum of f of t में से, ठीक है। और नेक्स्ट है आपके पास में g of five by four, five by four तो बच्चों इसमें नहीं है, फाइव बाई फोर तो इसमें है, that means g of five by four जो है वो आपको आगे वाला जो फंक्शन है ना वहां से निकालना है, ठीक है। इसमें इस minimum of f of t का कोई रोल नहीं होगा। अब देखो क्या करना है आपको, देखो f of g one by four का मतलब क्या हुआ, देखो जीरो से लेके वन के बीच में ये पूरा है, ठीक है ना, जीरो से वन बाई टू तक आपका फंक्शन क्या हो रहा है, कंटिन्यूअसली डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो वन बाई फोर जो होगा, ठीक है, वो जीरो से वन बाई टू के बीच में लाई करेगा, ठीक है। और वहां पर ग्राफ आपका क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। डिक्रीज होने का मतलब ये हुआ कि जी ऑफ वन बाई फोर की वैल्यू तो वही होगी, क्योंकि इसमें से आपको वो पार्ट लेना है जब वो मिनिमम होगा। तो मिनिमम कौन से पॉइंट पर होगा, तो जीरो से वन बाई टू के अंदर मिनिमम वन बाई फोर पर ही होगा। अच्छा, ऑल ओवर मिनिमम तो वन बाई टू पर है, लेकिन क्योंकि हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, वन बाई फोर की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो आपके पास में ये जीरो से टी का जो इंटरवल हो गया वो भी क्या हो गया, जीरो से वन बाई फोर। तो जीरो से वन बाई फोर के अंदर ही चेक करना है, और जीरो से वन बाई फोर के अंदर मिनिमम कहां पर है, वन बाई फोर पर। तो ये जो वैल्यू होगी ये तो आपकी f of one by four के बराबर ही होगी। ये बात क्लियर हुई सभी को, दोबारा देख लेना, ठीक है। जीरो से x की value one by four means t की वैल्यू जीरो से वन बाई फोर, और f के अंदर जीरो से वन बाई फोर के अंदर हमें दिखाई दे रहा है, क्योंकि जीरो से वन बाई टू में डिक्रीज हो रहा है तो वन बाई फोर पर ही मिनिमम है। क्लियर, अगली बात करते हैं।
F of three by four, ठीक है ना, इसकी value g of three by four, तो minimum of f of t क्या होगा। देखो थ्री बाई फोर का मतलब x की वैल्यू थ्री बाई फोर, तो इस बार ये क्या हो गया इंटरवल, इस बार ये हो गया आपका जीरो से थ्री बाई फोर के बीच में, ठीक है। अब देखो अगर t zero से थ्री बाई फोर के बीच में है, ठीक है ना, यहां से लेकर के three by four one by two से आगे होगा कहीं पर, यहां पर होगा, तो उसके अंदर ये पूरा ग्राफ आएगा, ठीक है ना, थ्री बाई फोर तक चलना है अपने को, तो थ्री बाई फोर पर मिनिमम नहीं है। देखो मिनिमम इसके पहले आ रहा है और कौन से पॉइंट पे आ रहा है, वन बाई टू पर, तो यहाँ पर आपको थ्री बाई फोर नहीं लेना है बच्चों, क्या लेना है, वन बाई टू लेना है। तो g of three by four इसका जो मिनिमम पार्ट होगा वो क्या होगा आपका, f of one by two, clear. ऐसे ही आपके पास में जी ऑफ फाइव बाई फोर की वैल्यू होगी वो आपकी f of five by four के बराबर होगी, क्लियर है। अब ये तीनों वैल्यूज आप यहाँ पे पुट करके कैलकुलेट कर सकते हैं आसानी से, आपका आंसर आ जाएगा। देखो क्या आ रहा है, वन बाई फोर जब पुट करेंगे, अच्छा f of one by four का मतलब इस फंक्शन में आपको वैल्यू पुट करनी है, आपको आंसर निकालना है, तो ये आएगा आपके पास में फोर इंटू फोर जब पुट करोगे तो sixty four minus one by four put करेंगे तो sixteen minus two divide by four and plus one, ये वैल्यू है आपके पास में f of one by four. Similarly आपको f of one by two लेना है, f of one by two means again इसमें आपको वन बाई टू पुट करना है, सो ये आएगा four by eight minus one by four, जब वन बाई टू पुट करेंगे minus two divide by two and plus one. और f of three by four का मतलब क्या हुआ, थ्री बाई फोर इस वाले इंटरवल में लाई करा थ्री माइनस एक्स में, तो यहाँ पर आपको क्या पुट करना है, सॉरी फाइव बाई फोर, तो फाइव बाई फोर वहां पे आ जाएगा आपके पास में थ्री माइनस फाइव बाई फोर। ये सारी वैल्यूज कैलकुलेट कर लेते हैं, देखते हैं कितना आएगा। देखो ये वन बाई सिक्सटीन होगा, इससे ये कट जाएगा, यहाँ पर आएगा माइनस वन बाई टू, ठीक है ना, वन माइनस वन बाई टू, तो वन माइनस वन बाई टू ये पहला फैक्टर है, प्लस यहाँ पर देखो ये minus one plus one cut जाएगा, एलसीएम लेंगे तो ये आएगा आपके पास में एट एलसीएम आ जाएगा, सो फोर माइनस टू, ठीक है ना, यहाँ पर कितना है फोर और यहाँ पर कितना है माइनस, या इसको आप वन बाई टू लिख सकते हो अगेन, या इसको काट दो, इसको दो बार, इसको चार बार, so two minus one, two minus one divide by four, ये पूरे के डिवाइड में है। और यहाँ पर एलसीएम ले लो, सो twelve minus five, twelve minus five हो जाएगा आपके सामने सेवन बाई फोर। फिर से इसका एलसीएम ले, वन बाई टू है, ठीक है, ये वन बाई फोर है, तो फोर सभी में से एलसीएम आ जाएगा, यहाँ पर आएगा two plus one plus seven, so that is seven plus three ten by four, ten by four means five by two, तो फाइव बाई टू आपका आंसर होगा। और ऐसा देखो आपको दिया गया है कौन से ऑप्शन में, फोर्थ ऑप्शन के अंदर। क्लियर है। इस टाइप के जो क्वेश्चंस आते हैं आपके पास में मिनिमम मैक्सिमम वाले, उनको बड़े ही ध्यान से इस तरीके से आपको अपने हर क्वेश्चन को सॉल्व करना है बच्चों। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। देखो क्या है क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर हमें डिस्कस करना है किसके बारे में, एक रेक्टेंगल बन रहा है इसके अंदर और उस रेक्टेंगल का हमें क्या करना है, उस रेक्टेंगल का हमें एरिया फाइंड आउट करना है। कौन सा एरिया? ऐसे आयत का सबसे बड़ा क्षेत्रफल निकालना है। देखो सबसे पहले तो बनाते हैं कि आयत कैसा बनेगा, ठीक है। आइए देखते हैं। A rectangle with one side lie along the x axis. अच्छा, ये एक्स एक्सिस है, एक साइड इसके अलोंग लाई कर रही है, ठीक है। Is to be inscribed in the closed region by X Y plane, ठीक है ना। एक्स वाई प्लेन मींस ये आपके पास में एक्स वाई प्लेन बनेगा ऐसा। Bounded by the line y बराबर जीरो, वाई बराबर जीरो क्या होता है बच्चों? एक्स एक्सिस, एक तो ये लाइन है आपकी। वाई बराबर थ्री एक्स ओरिजिन से पास करती हुई एक लाइन होगी बच्चों, एंड y बराबर थर्टी माइनस टू एक्स है ना, इधर देख लेना, इधर थर्टी और टू एक्स अलग अलग जगह पे है। क्वेश्चन कभी कोई कंफ्यूजन हो दोनों साइड में देख लिया करो, अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो y बराबर थर्टी माइनस टू एक्स, देखो अगर ध्यान से आप देखोगे तो ये y x पर तो कहाँ इंटरसेप्ट करेगी, जब x zero होगा तो ऊपर करेगी, और x x पर जब y zero होगा तो इधर, तो मीन्स इस टाइप की एक लाइन आएगी आपके पास में ऐसी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये क्लोज्ड फिगर बनेगा, y बराबर जीरो, ये लाइन है आपकी y बराबर थ्री एक्स और ये लाइन है आपकी y बराबर थर्टी माइनस टू एक्स, ठीक है। इसके अंदर हमें एक रेक्टेंगल बनाना है, ठीक है। देखो अगर और उसके अंदर एक साइड आपकी इसके अलोंग लाई कर रही है, इसका मतलब ये लाइन हॉरिजॉन्टल है तो दूसरी वाली लाइन भी हॉरिजॉन्टल होगी। क्यों? क्योंकि रेक्टेंगल की ऑपोजिट साइड्स क्या होती है, पैरेलल होती है। आगे बात क्लियर। अब यहां से इसको ज्वाइन कर लो, यहां से इसको ज्वाइन कर लो, ये पॉइंट मान लेते हैं x1 है, ये पॉइंट x2 और ये इसकी हाइट को मान लेते हैं अपन y, ठीक है। ये y है तो हाइट ये भी y होगी क्योंकि ऑपोजिट साइड्स की लेंथ इक्वल होती है और वैसे हॉरिजॉन्टल लाइन है ही वो, ठीक है। तो इसका एरिया कितना होगा, तो एरिया बराबर क्या होता है रेक्टेंगल का एरिया, ठीक है ना, साइड्स की लेंथ का प्रोडक्ट। तो एक साइड तो कितनी है आपकी x2 minus x one और एक साइड कितनी है आपकी y, ठीक है। अब इस टाइप के इसमें आप बहुत सारे रेक्टेंगल्स बना सकते हो वेरिएबल टाइप के, तो, तो हमें वो रेक्टेंगल का एरिया निकालना है जिसका एरिया मैक्सिमम हो, और मैक्सिमम मिनिमा के लिए इसको डिफरेंशिएट करना पड़ेगा और उसके लिए सभी को एक वेरिएबल में लाना पड़ेगा। तो इस कैसे लाएंगे, देखो ये पॉइंट, पॉइंट एक्स वन और ये हाइट वाई है, that means x one comma y इस लाइन पर स्थित होगा और ऐसे ही यहाँ पर एक्स टू कॉमा वाई इस वाली लाइन के ऊपर होगा। तो इसमें पुट कर दीजिए, सो वाई बराबर आ जाएगा थ्री एक्स वन। तो यहां से देखिए अपन क्या कर सकते हैं, इसको पुट कर सकते हैं। पहले तो x2 को पुट कर दीजिए, x2 इस पर लाई करेगा, x2 की वैल्यू कितनी आएगी देखो thirty minus y divide by two, ठीक है ना, y बराबर thirty minus two x two, two x two को उधर लेके जाएंगे, so thirty minus y by two minus x one, x one इसके ऊपर होगा, सो y बराबर थ्री एक्स वन, तो ये आ जाएगा माइनस वाई बाई थ्री और इंटू y, ऐसा हो जाएगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं। D A upon D Y निकालने से पहले इसको मल्टीप्लाई कर लो ताकि कंफ्यूजन ना हो। थर्टी बाई टू होगा fifteen into y minus y square by two and minus y square by three, ऐसा होगा। कितना आएगा देखो, d A upon D Y ये आ जाएगा अपने पास फिफ्टीन माइनस इसका कितना आएगा डिफरेंशिएशन टू वाई, कि y के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो dy by D x नहीं सीधा y आएगा, सो टू वाई वाई से इससे कट जाएगा, so that is y and minus two y divide by three, ठीक है ना। और ये जीरो कब होगा, y की कौन सी वैल्यूज पर जीरो होगा ये, तो इसमें एलसीएम लोगे तो ये आएगा फाइव वाई बाई थ्री बराबर फिफ्टीन पे, फाइव से कट जाएगा कितनी बार, तीन बार, तो y बराबर नाइन के ऊपर ये क्या होगा बच्चों आपका एरिया मैक्सिमम आएगा। Y की वैल्यू जब नाइन यहां पुट करोगे तो x1 आ जाएगा और जब यहां पुट करोगे तो x2 आ जाएगा, x1 x2 y सब आ जाएंगे, तो एरिया भी हम आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो एक काम करते हैं, देखो y की वैल्यू नाइन पुट करते हैं, उसमें देखो कितना आएगा x1 बराबर नाइन बाई थ्री, ठीक है ना। इसमें y की जगह नाइन पुट करोगे तो x1 बराबर nine by three, so nine by three कितना होगा थ्री, तो x1 की वैल्यू थ्री आ गई। यहाँ पर y की वैल्यू नाइन पुट करेंगे तो कितना आएगा टू एक्स टू बराबर आ जाएगा thirty minus nine that is twenty one, तो एक्स टू की वैल्यू आ जाएगी अपने पास ट्वेंटी वन बाई टू, ठीक है। एक्स टू आ गया twenty one by two, x one आ गया थ्री, वाई आ गया नाइन, ये सारी वैल्यूज यहाँ पुट कर देते हैं। अब देखो अपना डायग्राम का कोई काम नहीं है, ठीक है, तो इसको मिटा देते हैं और यहाँ पर निकाल लेते हैं। तो देखो कितना आएगा, एरिया बराबर आ जाएगा अपने पास में y x two minus x one, x two कितना आया था twenty one by two minus x one, x one कितना आया था थ्री इंटू वाई, वाई कितना था अपने पास नाइन, कितना आ रहा है देखो ए बराबर एलसीएम लेंगे तो that is fifteen six, twenty one minus six will be fifteen by two into nine, fifteen into nine होता है वन थर्टी फाइव बाई टू। ऐसा ऑप्शन है, बिल्कुल है बच्चों, थर्ड ऑप्शन जो है वही है हमारा सही आंसर। क्लियर है? तो इस तरीके से हमें अपने इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। कोई भी डाउट हो तो सॉल्यूशन को दोबारा देख सकते हैं। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में। तो चलिए बच्चों बात करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए हमें क्या करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें दे रखा है कि f x and g x be two differentiable function in R such that f of two will be equal to eight, f of g of two बराबर zero, f of four will be ten and g of four will be eight. देखो एफ एक्स आपको डिफरेंशिएबल फंक्शन दिए गए हैं, that means वो कंटिन्यूअस भी होंगे। कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल दोनों दे रखे हैं और कुछ वैल्यूज अपने को दे रखी है। ऐसा जब भी क्वेश्चन में आता है तो हम जनरली क्या करते हैं, हम एल एम वी टी या रोलेज थ्योरम के बारे में क्वेश्चन के अंदर डिस्कस करते हैं। अब उसके लिए हमें एक फंक्शन चाहिए होता है, और फंक्शन क्योंकि यहाँ पर कुछ दिया हुआ नहीं है, लेकिन हमें एफ और जी में कुछ वैल्यूज दी गई है और हमें कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं जी और एफ के अंदर। तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे, अपन जो भी ऑप्शंस दिए गए हैं उसी टाइप का कोई फंक्शंस लेंगे और देखते हैं कि कौन से, और जैसे टू और फोर पर वैल्यूज हमें दे रखी है और टू और फोर के अंदर तो एटलीस्ट वन, और ऐसा क्वेश्चन में जनरल रोलेज थ्योरम होती है तो या तो मतलब इसके चांसेस ज्यादा है या इसके चांसेस ज्यादा है, ठीक है। तो चलिए पहले अपन चेक करते हैं, जो सही ऑप्शन है मैं वही यहाँ पर वो कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी आप सभी ऑप्शंस को उस तरीके से चेक कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर इसको अगर मैं, इसको देखते हुए अगर मैं एक फंक्शन मानता हूँ एच ऑफ एक्स बराबर g of x minus four time f of x. अच्छा, मैंने यही क्यों लिया, ठीक है, तो आपको सभी लेकर के देखने होंगे, ठीक है ना, कि कौन से फंक्शन के अंदर रोलेज थ्योरम आपकी लग रही है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आपको आंसर नहीं पता होगा तो आप पहले दूसरे को चेक करेंगे फिर चौथे को चेक करेंगे, ठीक है। बट आपको चेक करना है, रोलेज थ्योरम वही लगेगी जहां आपके पास में फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा, कंटिन्यूअस होगा और साथ में पॉइंट्स पर वैल्यू सेम होनी चाहिए ना, ये उसकी कंडीशंस होती है। तो बात करते हैं अपन सबसे पहले एच ऑफ टू के बारे में। तो यहाँ पर एच ऑफ टू कितना आएगा, g of two that is zero minus four time f of two, f of two की वैल्यू है बच्चों एट, तो यहां से वैल्यू आ रही है माइनस थर्टी टू, ठीक है। और ऐसे ही आपको एच ऑफ फोर की वैल्यूज निकालनी है। एच ऑफ फोर की वैल्यू अगर आप निकालेंगे तो आपको मिलेगा g of four, g of four की वैल्यू है बच्चों eight minus four time f of four जिसकी वैल्यू है ten, so eight minus forty that is also minus thirty two. So दोनों वैल्यू सेम आ रही है, that means इस फंक्शन के अंदर रोलेज थ्योरम लग रही है। और अगर रोलेज थ्योरम लग रही है तो जब अब यहाँ पर आप एच डैश एक्स बराबर जीरो करेंगे तो आपको ये कंडीशन मिल जाएगी जी डैश एक्स बराबर four time f dash x. But conditions तो क्योंकि यही आनी है क्योंकि हमने फंक्शन इसी से बनाया था, तो आपको सिर्फ चेक करना है कि रोलेज किस में लग रही है, ठीक है। तो वैल्यूज आपको चेक करनी है। अगर पहले आप सेकंड में करोगे तो वहां नहीं लगेगी, फोर्थ में करोगे तो लग जाएगी, तो फोर्थ ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा बच्चों, सही हो जाएगा। क्लियर है? इसी तरीके से इसको टैकल करना था। आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में। क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर देखो है हमारे पास में हमें एक फंक्शन दे रखा है, ठीक है। और फंक्शन क्या है, फंक्शन है हमारे पास में बाई क्वाड्रेटिक, ठीक है। तो बाई क्वाड्रेटिक फंक्शन है, हमें इससे क्या करना है, हमें इसके अंदर बताने हैं कि इसमें कितने चरम बिंदु होंगे, ठीक है ना। एक होंगे, दो होंगे, तीन होंगे या एक भी नहीं होगा, ठीक है। ए और बी क्या है हमारे पास में, ए और बी कोई भी रियल नंबर हो सकता है, ठीक है। तो अपन क्या करेंगे देखो, सबसे पहले चरम बिंदु निकालने के लिए अपन क्या करते हैं, अपन एफ डैश एक्स निकालते हैं। तो एफ डैश एक्स बराबर कितना आएगा हमारे पास में, एफ डैश एक्स बराबर आएगा four into three twelve x cube, ठीक है, माइनस फोर एक्स क्यूब का डिफ्रेंशिएशन आएगा again twelve x square plus twelve x और प्लस ए, ठीक है। अब ये जो है हमारे पास में एक क्यूबिक इक्वेशन है, ठीक है। अच्छा, आ, कितने आ, आपके पास में चरम बिंदु होंगे वो किस पे डिपेंड करते हैं, ठीक है, तो वो आपके डिपेंड करते हैं कि इस इक्वेशन के कितने रूट्स होंगे, ठीक है ना। ये जो इक्वेशन है इसके कितने रूट्स होंगे, क्यों? क्योंकि जब जब एफ डैश एक्स जीरो होगा या अनडिफाइंड होता है वही हमारे क्रिटिकल पॉइंट्स होते हैं। यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि अनडिफाइंड तो नहीं होगा क्योंकि पॉलिनोमियल है, तो जब जब ये जीरो होगा मीन्स इस क्यूबिक के रूट्स निकालने हैं अपने को, और किसी भी क्यूबिक के रूट्स निकालने के लिए अपना क्या प्रोसेस होता है, हम सबसे पहले उसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो एक बार फिर इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए, तो यहाँ पर जब डिफ्रेंशिएशन करोगे तो एफ डबल डैश एक्स बराबर कितना आएगा, thirty six x square minus twenty four x plus twelve, ठीक है ना। ए भी जीरो हो जाएगा इस बार, इसमें से ट्वेल्व को कॉमन ले लो क्योंकि तो सभी में है, तो पीछे बचेगा three x square minus two x plus one, ठीक है। तो ये हमारे पास में आएगी क्वाड्रेटिक, सिंपल सी बात है, क्यूबिक को डिफ्रेंशिएशन करने से एक क्वाड्रेटिक आती है। अब इससे हमें कैसे पता चलता है कि क्यूबिक के रूट से रियल होते हैं या आपके सामने एक रियल होता है या तीन रियल होते हैं, तो इसका पूरा हमारा प्रोसेस होता है जो हम क्लास में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका डी चेक करेंगे, ठीक है ना, इसका डिस्क्रिमिनेंट किसका, एफ डबल डैश एक्स का। एफ डबल डैश एक्स का अगर आप डिस्क्रिमिनेंट चेक करोगे तो आपके पास में आएगा four minus twelve that is minus eight. अगर f double dash x negative आता है that means f double dash x means अगर क्यूबिक के डिफरेंशिएशन का डिस्क्रिमिनेंट अगर नेगेटिव आता है that means इस क्यूबिक का एक ही रियल रूट होगा, ये कंडीशन होती है। और अगर ये पॉजिटिव होता है तो फिर हमें आगे चेक करना होता है कि एक रियल होता है या दो रियल होते हैं। तो फिलहाल हमें चेक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि डी नेगेटिव आ गया that means इसका एक ही रियल रूट होगा, चाहे एक कुछ भी हो जाए इस क्यूबिक इक्वेशन का हमेशा एक रियल रूट होगा और इसका एक रियल रूट है that means f dash x का सिर्फ एक ही बार जीरो होगा, सिर्फ एक ही पॉइंट पर होगा और एक ही पॉइंट पर होगा, इसका मतलब इसका एग्जैक्टली वन एक्सट्रीमम होगा, ठीक है ना, मिनिमा होगा या मैक्सिमा होगा, ठीक है। तो वो तो हमसे पूछा ही नहीं है, हमसे तो ये पूछा गया कितने क्रिटिकल पॉइंट्स होंगे, तो सिर्फ एक क्रिटिकल पॉइंट होगा, एग्जैक्टली वन एक्सट्रीमम, ठीक एक चरम बिंदु होगा इसका। क्लियर है सभी को? चलिए इसके लिए आप एक बार क्यूबिक का एनालिसिस दोबारा देख सकते हैं अपने नोटबुक के अंदर अगर किसी को डाउट हो। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट के बारे में। क्या है देखो question number eight, question number eight भी देखो कुछ इसी टाइप का है जैसा अभी अभी हम लोगों ने किया है, ठीक है। आइए देखते हैं क्या करना है। देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर एट के अंदर हमें एक फंक्शन दिया गया है f x equal to this, ठीक है। इसमें local maximum, local minimum, removable discontinuity और point of inflection, means calculus के जो हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं उसके करस्पॉन्डिंग हमें ऑप्शंस दिए गए हैं। स्थानीय अधिकतम, ठीक है ना, नति परिवर्तन बिंदु, स्थानीय न्यूनतम या विस्थापनीय असततता है या नहीं है ना, रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी। चलिए बात करते हैं। देखिए तो सबसे पहले अगर हम बात करें, ठीक है, लोकल मैक्सिमा, लोकल मिनिमा या इन्फ्लेक्शन पॉइंट, इसके लिए तो हमें एफ डैश एक्स चाहिए, तो इसका डिफरेंशिएशन करते हैं, देखते हैं क्या आता है। F dash x, f dash x निकालने के लिए इसको मल्टीप्लाई करके लिख लो, six x square minus seven x plus one divide by two x minus one. अच्छा, एफ डैश एक्स क्यों निकाल रहे हैं, जरूरी है एफ डैश एक्स निकालना, आइए देखते हैं। एफ डैश एक्स निकाला हमने तो हमारे को मिला ऊपर का डिफरेंशिएशन सिक्स एक्स स्क्वायर का ट्वेल्व एक्स माइनस सेवन, ठीक है, नीचे वाला function as it is two x minus one minus नीचे वाले का डिफरेंशिएशन टू, ऊपर वाला function as it is six x square minus seven x plus one और डिवाइड बाई नीचे वाले का होल स्क्वायर, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, बात करते हैं, देखो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ठीक है, सिंप्लीफिकेशन से ही हमें पता चलेगा कि इसमें पॉइंट ऑफ मैक्सिमा होगा या मिनिमा होगा। ट्वेल्व इंटू टू ट्वेंटी फोर और यहाँ से minus twelve, so twelve x square बच जाएगा ना। इसको सिंप्लीफिकेशन कीजिए, यहाँ से देखो माइनस का ट्वेल्व एक्स, इसको लिख लो एक बार, माइनस का ट्वेल्व एक्स, यहाँ से आएगा माइनस का फोर्टीन और यहाँ से देखो प्लस का फोर्टीन वो कट जाएगा ना, इसको कैलकुलेशन आप कर लीजिएगा, plus seven minus two that is plus five और divide by two x minus one का होल स्क्वायर, ये आ गया हमारे पास में एफ डैश एक्स, ठीक है। अब देखो अपन चेक करते हैं कि इसके कौन कौन से क्रिटिकल पॉइंट्स है, ठीक है ना। तो क्रिटिकल पॉइंट्स कौन कौन से होते हैं जहां पर एफ डैश एक्स जीरो होता है या अनडिफाइंड होता है। तो वन बाई टू पर तो अनडिफाइंड है एफ डैश एक्स, क्योंकि डिनोमिनेटर क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है, ठीक है। ऊपर वाला जो है वो कभी जीरो होगा या नहीं होगा, उसके लिए इसका डिस्क्रिमिनेंट चेक करते हैं वापस। अगर इसका d ग्रेटर देन जीरो आ रहा है तो दो रूट्स होंगे, इक्वल टू जीरो आ रहा है तो इसका एक रूट होगा, d नेगेटिव आ रहा है तो ये कभी जीरो नहीं होगा, ठीक है। तो इसका डिस्क्रिमिनेंट आएगा ट्वेल्व का square minus four into twelve into five. तो देखो ट्वेल्व को कॉमन ले लें अगर अपन, तो यहां बचेगा ट्वेल्व माइनस ट्वेंटी। तो ये क्या आ रहा है बच्चों, इसका डिस्क्रिमिनेंट जो है वो नेगेटिव आ रहा है, डी नेगेटिव आ रहा है मीन्स इसका कोई रियल रूट नहीं होगा, और कोई रियल रूट नहीं है दिस, दैट मीन्स ये जीरो कभी नहीं होगा एफ डैश एक्स। तो सिर्फ एक पॉइंट आ रहा है आपके पास में, that is one by two, और वो आपके पास में क्या है, इसके दोनों साइड में साइन सेम रहेगा। मींस फंक्शन पहले भी आपका इंक्रीजिंग है, बाद में भी आपका फंक्शन इंक्रीजिंग है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसका स्क्वायर आ रहा है ना, स्क्वायर जब होता है तो इसके ऊपर साइन चेंज नहीं होता है। मींस आपका फंक्शन हमेशा इंक्रीजिंग होगा, ठीक है, हमेशा इंक्रीजिंग होगा। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास में एक जो पॉइंट आ रहा है वन बाई टू, ठीक है ना, वो आपका क्या है, वो है आपका नति परिवर्तन बिंदु। अगर एफ डैश एक्स का साइन सेम रह जाता है, ठीक है, तो वो क्या हो जाता है, नति परिवर्तन बिंदु, ठीक है। और साथ में आप ऐसे भी देख सकते हो, इसका थोड़ा सा ग्राफ का अगर एनालिसिस करोगे तो इधर आपके पास में कुछ इस तरीके से वन बाई टू से पहले प्लस इन्फिनिटी आएगा, वन बाई टू के बाद में माइनस इन्फिनिटी आएगा, तो इधर कॉनकेव अपवर्ड होगा, उधर कॉनकेव डाउनवर्ड। जहां पर भी कॉनकेव अपवर्ड और कॉनकेव डाउनवर्ड आता है तो वहां पर आपका फंक्शन का क्या होता है, एक नति परिवर्तन बिंदु। कॉनकेविटी जहां चेंज होती है वहां पर पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन होता है। क्लियर है? अच्छा, रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी कब होती है? रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी तब हमारे पास में एग्जिस्ट करती है जब उसकी लिमिट फाइनाइट आती है, ठीक है। अगर लिमिट फाइनाइट आए और अपनी ये जो वैल्यू है, अगर अपन इस वैल्यू को चेंज करें, ठीक है, तो आ, उस पॉइंट पर लेके जाएं जहां पर हमारी लिमिट एग्जिस्ट करे और वो फाइनाइट आए, तभी वहां पर रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी होती है, अदरवाइज वो नॉन रिमूवेबल रहती है। इसलिए चौथा ऑप्शन भी गलत रहेगा आपका, ठीक है। इसके बारे में भी आप लोगों को पता होगा। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं next question, that is question number nine. क्या है, आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, देखो आपको एक ट्राइंगल दिया गया है, ठीक है। क्या है triangle? Triangle right angle triangle है, बहुत ही अच्छा ट्राइंगल होता है राइट एंगल। अच्छा इसलिए होता है क्योंकि उसमें काफी सारी चीजें हमारी आसान हो जाती है, एरिया वगैरह अगर पूछा हुआ होता है। एक समकोण त्रिभुज जिसका क्षेत्रफल S है के परिवर्त का न्यूनतम क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं। एक least area of a circle circumscribing any right angle triangle, ठीक है ना। अच्छा, यहाँ पर समकोण त्रिभुज होगा, ठीक है ना, समकोण त्रिभुज, ठीक है। चलो देखो, अगर हमें इसका आपको क्या करना है, अगर आपको इसका एरिया निकालना है, ठीक है, तो सबसे पहले हम एक समकोण त्रिभुज बना लेते हैं। ये समकोण त्रिभुज, ये x मान लेते हैं, ये y, ये 90 डिग्री, तो ये हो जाएगा root over x square plus y square. तो इस समकोण त्रिभुज का एरिया हमें दे रखा है s बराबर कितना होगा, one by two into base into height, one by two into x into y, so that will be equal to S, ठीक है। और इसका जो परिवर्त होगा, ठीक है ना, जो इसके तीनों पॉइंट से पास करता है, उसका लीस्ट एरिया हमें निकालना है। तो चलिए इसका परिवर्त का क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है ना। सबसे पहले तो इसके एरिया की अगर अपन बात करें तो ये जो होता है ये इसका डायमीटर होता है, तो इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, आर बराबर d by two, there will be root x square plus y square by two. तो इसका क्षेत्रफल आ जाएगा हमारे पास ए बराबर pi r square, r square will be d square, that is x square plus y square बाई फोर, ये इसका क्षेत्रफल है। ठीक है बच्चों, अब हमें करना क्या है, हमें इसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी है। अगेन मिनिमम मैक्सिमा के लिए जितने वेरिएबल होते हैं सबको एक वेरिएबल में लेके आना होता है। तो हमें ये दिया गया है s बराबर एक्स वाई बाई टू, तो y की जगह यहाँ सब्सटीट्यूट कर देते हैं कितना, pi upon four x square, और वाई स्क्वायर की जगह पुट कर देते हैं कितना, two s upon x, so there will be four s square divide by x square. अब मैक्सिमम मिनिमा के लिए अगेन इसको डिफरेंशिएशन करते हैं, देखते हैं कब जीरो होगा ये। So d A upon d x बराबर pi by four x square का डिफरेंशिएशन टू एक्स, ये देखो एक्स स्क्वायर को ऊपर लाना पड़ेगा तो एक्स की पावर माइनस टू आएगा, उसका डिफरेंशिएशन करोगे तो माइनस टू बाहर इंटू फोर एस स्क्वायर, और उसकी एक पावर कम करोगे तो कितना आ जाएगा, एक्स की पावर माइनस थ्री, उसको वापस नीचे ले आइए तो that will be equal to x cube, ऐसा आ जाएगा। अब ये कब जीरो होगा, जब ये वाली टर्म जीरो होगी और ये जीरो होगी, देखो टू से टू तो कट जाएगा, तो x की पावर फोर बराबर four s square, means x square की वैल्यू क्या होगी आपकी टू एस। जब एक्स स्क्वायर टू एस होगा तब आपका ये क्या होगा, आ, ये एरिया न्यूनतम होगा। ठीक है, एक्स स्क्वायर अगर टू एस है तो y कितना है, क्योंकि हमें इसका एरिया चाहिए उसके लिए y निकालना पड़ेगा, तो इसमें आप वैल्यू पुट कर दें, इसका स्क्वायरिंग कर लें पहले तो, तो देखो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बराबर आ जाएगा हमारे पास में कितना, फोर एस स्क्वायर। ठीक है, इसमें एक्स स्क्वायर की जगह पे टू एस पुट करेंगे अगर, तो वाई स्क्वायर की वैल्यू कितनी आएगी, देखो वाई स्क्वायर की वैल्यू भी टू एस आएगी, ये कट जाएगा दो बार, एक एस से एस कट जाएगा, सो वाई स्क्वायर बराबर टू एस। ठीक है, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर दोनों आ गए हैं, दोनों की वैल्यू टू एस। ये वैल्यू अगर अपन यहाँ पुट करेंगे तो two s plus two s four s, four से फोर कट जाएगा, तो हमारा जो आंसर है वो आ जाएगा पाई एस। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, फर्स्ट ऑप्शन, जो कि हमारा सही आंसर है। क्लियर है। अच्छा, समकोण त्रिभुज है ये, ठीक है, इसको थोड़ा सा आप लोग देख लीजिएगा, पेपर में सही आ जाएगा आपका। ठीक है, आ, वैसे समकोण लिखा हुआ है तो सिंपल सी बात है, आगे त्रिभुज तो होगा। बाकी जब भी आपको ऐसा कोई डाउट हो तो आप हिंदी इंग्लिश दोनों के अंदर देख ले एक बार। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं next question, that is question number ten. क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर टेन में देखो बहुत सारे बच्चे गलतियां करते हैं, ऐसे क्वेश्चनों को बड़े ही ध्यान से कीजिएगा बच्चों। आपसे पूछा क्या गया है उसका वैल्यू का बड़ा ध्यान रखिएगा, और दूसरा करना क्या है वो तो चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। एक बिंदु वक्र y cube बराबर 27x के अनुदिश गमन करता है। देखिए, a point is moving along the curve, एक जो पॉइंट है हमारा वो इस कर्व के ऊपर क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। ठीक है, मींस इस कर्व के अंदर घूम रहा है।
किस तरीके से घूम रहा है, आगे क्या दिया हुआ देखो, the interval in which the abscissa changes at slower rate than ordinate. इसका क्या मतलब हुआ कि वो इस तरीके से मूव कर रहा है कि dx के अंदर जो चेंज होने की जो दर है वो dy से क्या है, कम है। इसका मतलब ये हुआ कि dx by dy जो होगा वो क्या होगा हमारा, वन से छोटा होगा। ऊपर वाली वैल्यू अगर कम है, है ना, आपके पास में एब्सिसा की अगर कम है, ऑर्डिनेट की ज्यादा है, तो ऊपर वाली वैल्यू कम और नीचे वाली वैल्यू ज्यादा है, that means in दोनों का जो रेशियो होगा वो वन से छोटा होगा। लेकिन गलती क्या करते हैं वो देखो, the interval in which abscissa changes, आपको इंटरवल पूछा है, that means आपसे क्या पूछा गया है, आपसे x की वैल्यू पूछी गई है, y की वैल्यू नहीं पूछी गई है। इंटरवल की जब भी बात करें तो डोमेन की तरफ जाइए हमेशा, ठीक है। तो आपको x की वैल्यूज निकालनी है कि x कहां से कहां में चेंज हो रहा है। चलिए अब ये क्वेश्चन बड़ा ही आसान है, आपको dx by dy दिया गया है और आपको x का इंटरवल निकालना है। इसके लिए अपन क्या करते हैं, यहां से निकालते हैं dx by dy, तो थ्री इसको डिफ्रेंशिएट कर लीजिए y के रेस्पेक्ट में, so three y square equal to twenty seven into d x upon d y, ठीक है ना, क्योंकि हमें dx by dy दिया था इसलिए y के रेस्पेक्ट में कर लीजिए, बाकी आप dy by dx में करके उसका रेसिप्रोकल भी कर सकते हो, आंसर सेम रहेगा, कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। dx by dy कितना आ जाएगा देखो यहां से, three y square divide by twenty seven that is less than one. इसको सॉल्व कीजिए तो आपको मिलेगा y square will be less than nine. लेकिन आपको y का इंटरवल नहीं चाहिए। जो बच्चे ने इसके करस्पॉन्डिंग क्वेश्चन सॉल्व किया उन्होंने पहला आंसर किया, लेकिन वो गलत है, ठीक है ना। आपको इंटरवल निकालना है मींस x निकालना है, y नहीं निकालना है। x कैसे निकालेंगे, पहले यहां से y का इंटरवल निकालिए। y square अगर लेस देन नाइन है तो y की वैल्यू कहां से कहां लाई करेगी बच्चों, माइनस थ्री से थ्री, ठीक है। हमें x निकालना है, y और x में क्या रिलेशन है देखो, x बराबर y cube है, तो इसमें पहले क्यूब का इंटरवल निकाल लीजिए, तो y cube का इंटरवल आ जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी सेवन के बीच। अब y cube की जगह ट्वेंटी सेवन एक्स पुट कर दीजिए, सो माइनस ट्वेंटी सेवन से तो बड़ा है y cube, y cube की जगह पुट कर दिया ट्वेंटी सेवन एक्स और ट्वेंटी सेवन से लेस है, ठीक है। अच्छा, एब्सिसा चेंजेस स्लोअर रेट बोला है तो इसमें इक्वल का साइन भी नहीं आएगा, ठीक है ना, ऐसा ही रहेगा, ठीक है। अब इसको 27 से डिवाइड कर दीजिए तो x का इंटरवल आ जाएगा आपका माइनस वन से वन के बीच, और इस तरीके से आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो होगा बच्चों यहाँ पर सही आंसर। क्लियर है सभी को? तो इस तरीके से क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, क्या निकालना है, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि हमने जल्दीबाजी के अंदर कि यार y का निकाला और उस पर टिक कर दिया, ऐसा मत कीजिएगा। X आपके से अंतराल पूछा गया है, that means आपसे x का इंटरवल पूछा गया है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में।
चलिए बच्चों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के बारे में। देखिए हमें क्या करना है इस क्वेश्चन के अंदर, क्या दिया है सबसे पहले बात करते हैं। Suppose that f is a differentiable for all x and that f dash x will be less than or equal to 2. For all x, if f of 1 will be 2, f of 4 will be 8, then f of 2 has the value equal to. देखिए हमें दो वैल्यूज दी गई है, f of 1 की वैल्यू दे रखी है, f of 4 की वैल्यू दे रखी है, ठीक है, और f of 2 हमसे पूछा गया है, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ, देखो ऐसे क्वेश्चनों में क्या करते हैं, जब हमें एक वैल्यू जैसे जो हमसे वैल्यू पूछी गई एक उसके पहले की वैल्यू दी गई है, एक हमें उसके बाद की वैल्यू दी गई है, और हमें f डैश एक्स के बारे में कोई रिलेशन दिया हुआ हो, ठीक है, और ये सभी x के लिए है ना, ऑल x के लिए, माना f सभी x के लिए अवकलनीय है, ठीक है ना, डिफरेंशिएबल भी है, एंड तथा सभी x के लिए f डैश एक्स आपके पास में लेस देन और इक्वल टू 2 है, और ये वैल्यूज आपको दी गई है f of 1 2, f of 4 will be 8, then f of 2 का मान किसके बराबर होगा, ये हमें कैलकुलेट करना है। तो देखो क्या करते हैं, देखो आपसे 2 पूछा गया है, एक पहले की वैल्यू दी गई है और एक बाद की दी गई है, तो आपको दो बार क्या करना होता है बच्चों, एक बार 1 से 2 में एल एम वी टी लगानी है और एक बार बच्चों आपको 2 से 4 में एल एम वी टी लगानी है, ठीक है। यहां से आपको कुछ एफ एक्स के बारे में, कुछ एफ ऑफ 2 के बारे में कुछ कंडीशंस मिलेगी और उसी से आपको पता चलेगा कि एफ ऑफ 2 का मान क्या होगा। देखो एल एम वी टी के लिए क्या कंडीशन होती है बच्चों, एल एम वी टी के लिए फंक्शन आपका कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल होना चाहिए। आपको दिया गया है कि एफ डिफरेंशिएबल है, that means continuous भी होगा। तो किसी इंटरवल 1 से 2 के अंदर एफ डैश एक्स अगर लेस देन और इक्वल टू 2 है तो एफ डैश एक्स होता क्या है बच्चों, f of b minus f of a divide by b minus a, और ये एफ डैश एक्स जो दे रखा है ये दे रखा है आपको लेस देन और इक्वल टू 2 है, ठीक है। इसमें एफ ऑफ 1 की वैल्यू आपको 2 दे रखी है, ये 1 आ जाएगा। So f of 2 will be less than और equal to 2 plus f of 1, f of 1 की वैल्यू कितनी है बच्चों 2, so that will be less than और इक्वल टू 4। यहां से हमें यह पता चला कि एफ ऑफ 2 की वैल्यू 4 तथा 4 से कम होगी, ठीक है। हमें जो ऑप्शंस दिए गए उसमें 3, 4, 6 और 8 है, इसका मतलब दो ऑप्शन तो सीधे कैंसिल आउट, कैंसिल आउट हो गए, 6 और 8 तो कभी हो ही नहीं सकता, ठीक है ना। इससे अब इन दोनों में से कौन सा सही है ये हमें आगे वाले से पता चलेगा। यहाँ एल एम वी टी लगाते हैं, देखो क्या आएगा, f of 4 minus f of 2 divide by 4 minus 2, ये भी एफ डैश एक्स की वैल्यू होगी, सभी एक्स के लिए दे रखा है, और ये भी लेस देन और इक्वल टू 2 होगा। एफ ऑफ 4 की वैल्यू इस बार 8 दी है हमें, एफ ऑफ 2 की वैल्यू अगेन हमें यहां से भी निकालनी है और चेक करेंगे क्या आएगा, और ये 2 को इधर मल्टीप्लाई कर दे 4, तो 8 minus four will be four will be less than और इक्वल टू एफ ऑफ 2। यहां से हमें ये पता चल रहा है कि एफ ऑफ 2 का मान जो है वो 4 तथा 4 से हमेशा ज्यादा होना चाहिए। यहां से पता चल रहा था कि 4 या 4 से कम होना चाहिए, तो 4 से ज्यादा होना चाहिए मीन्स 3 भी नहीं हो सकता। और वैसे भी देखो ये दोनों कंडीशन से सिर्फ एक ही वैल्यू आ सकती है, that is F of 2 बराबर 4। इसके अलावा और कोई पॉसिबल नहीं है। तो सिर्फ और सिर्फ आपका सेकेंड ऑप्शन यहाँ पर क्या होगा बच्चों, सही होगा। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं next question, that is question number 11। 11 हो गया 12 के बारे में। क्या करना है देखो इस क्वेश्चन के अंदर, इसके अंदर हमें इंटीग्रेशन करना है, ठीक है, और वो भी कौन सा इंटीग्रेशन, इंडेफिनेट इंटीग्रेशन, क्योंकि हमारा इंडेफिनेट ही था इसके अंदर, तो डेफिनेट तो अगली बार आएगा आपका नेक्स्ट टेस्ट में। क्या है देखो, sec square theta sec theta plus tan theta का whole square into d theta. देखिए इस टाइप के जो भी क्वेश्चंस आपके सामने होते हैं, मीन्स ये इस टाइप का जो क्वेश्चन है ये आपका JEE एडवांस में भी एक बार आया हुआ है, अभी 2-3 साल पहले रिसेंटली ही। कैसे सॉल्व करते हैं देखिए इस क्वेश्चन को, ठीक है। सबसे पहले इसको देख करके हमें ये लग रहा है कि जैसे इसकी उस इसकी पावर 2, वहां पर तो और भी बड़ी पावर दे रखी थी, इरेशनल टाइप की भी थी, यहाँ तो काफी सिंपल है थोड़ा सा। तो sec theta plus tan theta है ना जो, ठीक है ना, इसको अपन क्या कर लेते हैं, इसको अपन टी मान लेते हैं, अल्फा मान सकते हो, कुछ भी मान सकते हो, हमने टी मान लिया, ठीक है। अब इसको टी मान लिया तो हमें डी थीटा भी सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा। तो डी थीटा के लिए हमने क्या किया, इसको डिफरेंशिएशन किया तो हमें मिलेगा sec theta into tan theta plus tan theta का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर थीटा और इंटू डी थीटा बराबर डी टी। अब देखो यहां से सेक थीटा तो कॉमन आ जाएगा, तो यहां बचेगा tan theta plus sec theta, जिसको हमने क्या माना था, इसको हमने टी माना था, इंटू डी थीटा बराबर डी टी। तो यहां से sec theta into d theta की वैल्यू आ गई हमारे पास में, that is d t by t. लेकिन इस क्वेश्चन में हमें सेक थीटा नहीं, हमें सेक स्क्वायर थीटा दिया हुआ है। जनरली इस टाइप के जो इंटीग्रेशन के क्वेश्चन होते हैं, एक को टी पुट करते हैं तो दूसरा डी टी बन जाता है, बट इस क्वेश्चन में नहीं बन रहा है, और जो एडवांस में क्वेश्चन आया था उसमें भी नहीं बन रहा था। तो फिर हम क्या करेंगे, तो देखो बच्चों, क्योंकि एक सेक थीटा तो हमारा डी थीटा के साथ में यहाँ पर काम आ चुका है, बट जो एक सेक थीटा बच गया उसकी वैल्यू तो हमें टी के फॉर्मेट में निकालनी पड़ेगी अगर सब्स्टिट्यूशन करना है तो। और वो कैसे निकालते हैं, ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट ट्रिग्नोमेट्रिक रिलेशन से हम निकालते हैं। अगर sec theta plus tan theta t है तो sec theta minus tan theta जो होगा बच्चों आपका वो वन बाई टी होगा। क्यों होगा? क्योंकि sec square theta minus tan square theta one होता है, ठीक है। तो sec theta minus tan theta into sec theta plus tan theta बराबर वन, उसकी जगह टी पुट करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी वन बाई टी। इन दोनों को जोड़ दीजिए बच्चों, जोड़ने से टू सेक थीटा बराबर आ जाएगा आपके पास t plus one by t. तो यहां से आप सेक थीटा की वैल्यू क्या निकल कर सकते हो बच्चों, निकाल सकते हो।
और ये वैल्यू आप सेक थीटा की जगह टी के फॉर्मेट में सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। अब आपके सामने ये सारी वैल्यूज आ चुकी है। That means आपका ये जो क्वेश्चन है ये इस फॉर्मेट में कन्वर्ट हो चुका है। सेक थीटा की जगह सब्स्टिट्यूट करेंगे one by two into T plus one by T, ठीक है। Sec theta plus tan theta को टी लिया था, सो ये बन गया आपके पास में टी स्क्वायर और d sec theta into d theta ना, एक वैल्यू तो देखो वहां से हमने पुट कर दी सेक थीटा, एक sec theta into d theta की वैल्यू है अपने पास में डी टी बाई कितनी है बच्चों, टी, ठीक है। ये फंक्शन बन गया। अब इसको आप बड़े ही आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हो। जगह थोड़ी सी कम है तो इसको मैं मिटा देता हूं, इसको रख लेते हैं ये सब्स्टिट्यूशन जो भी हमने किया था, ठीक है, ताकि अपने को जब दोबारा वैल्यू पुट करेंगे तो काम में आ जाएगा, बाकी को मिटा देते हैं। देखो इसको इंटीग्रेट करना है तो एक टी तो कट जाएगा, इस टी को अंदर मल्टीप्लाई कर लीजिए, so one by two into T square plus T से टी कट जाएगा, so that is one into D T. इसको आप बहुत ही आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हो बच्चों। टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होगा, T cube by three, one by two तो बाहर है और प्लस टी। अब देखो एक sec theta plus tan theta का फैक्टर बाहर आपको दिया गया है, तो एक टी को तो बाहर निकाल लो, इसकी जगह पुट कर दो sec theta plus tan theta, ठीक है। बाहर आपके पास में वन बाई टू है, ठीक है, तो बाहर आप अभी तो वन बाई टू को ही रख सकते हो, तो यहां पर है आपके पास में बाई टू, ठीक है। यहां बचेगा T square, T square means आपके पास में है sec theta plus tan theta का whole square divide by three और साथ में आएगा बच्चों प्लस वन, ऐसा आएगा। लेकिन देखो फिर से एक इसमें और दिक्कत आ रही है हमारे पास में, और वो दिक्कत क्या है कि इस टाइप में परफेक्ट स्क्वायर के रूप में हमें कोई भी फैक्टर यहाँ पर नहीं दिया गया है, ठीक है। हमें यहाँ पर क्या सा दिया गया, tan theta sec theta plus tan theta, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा बच्चों, इसको ओपन भी करना पड़ेगा, ठीक है। इसको ओपन करने से देखो क्या आएगा, थोड़ा सा मैं शॉर्ट में कर रहा हूँ, sec square plus tan square plus two sec theta tan theta, LCM ले लेना, इधर थ्री आ जाएगा डिवाइड बाई थ्री, ठीक है, और बाहर है आपके पास sec theta plus tan theta by two. अब देखो इसके अंदर आपके पास में टेन स्क्वायर थीटा की टर्म है, बट सेक स्क्वायर की टर्म नहीं है कहीं भी ऑप्शन में, तो इस सेक स्क्वायर की जगह पुट कर देंगे अपन one plus tan square theta, ठीक है। तो अब देखो ध्यान से क्या होगा, ध्यान से देखना, tan square theta plus tan square theta two tan square theta, two sec theta tan theta और वन प्लस थ्री फोर, तो सब जगह टू आ रहा है तो टू का फैक्टर बाहर कॉमन आकर के कट जाएगा इस टू से, ठीक है। ऊपर जो टू कॉमन आएगा, ये जो थ्री है दोनों के प्रोडक्ट में, इसको इसके नीचे लिख सकते हो। तो पहली चीज sec theta plus tan theta के डिवाइड में थ्री आएगा, मींस ऐसा फॉर्मेट बनेगा पहले वाला। फिर पीछे क्या बचेगा देखना, वन प्लस थ्री कितना होगा फोर, जिसमें से टू कॉमन आ गया तो पीछे बचेगा टू।
Plus sec theta tan theta क्योंकि टू कॉमन आ गया था, और plus two tan square theta, so that is tan square theta. तो साथ में ऐसा कौन सा फैक्टर है वो देखो, टू सब इन तीनों में दे रखा है, ऊपर वाले में टेन थीटा कॉमन आ जाएगा और sec theta plus tan theta, I think यही ऑप्शन सही है, ठीक है, क्योंकि इसमें यहाँ पे फोर है, ठीक है ना, फोर नहीं आएगा, इसमें नीचे टू आ गया बट बाहर तो कितना आएगा, थ्री आएगा, और टू प्लस दिस, तो इस टाइप का आपके पास में थर्ड ऑप्शन है। कैलकुलेशंस आप देख सकते हैं दोबारा, ठीक है, इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना है। क्लियर है बच्चों, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ठीक है, आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन के बारे में। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या करना है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन के अंदर देखो ये ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशन है, इसको सिंप्लीफाई करना है पहले आपको, ठीक है। इंटीग्रेशन तो बहुत आसान है ये, क्यों? क्योंकि इंटीग्रेशन का जो काम है, ठीक है, उसके अंदर आपको इतना आसान इंटीग्रेशन पूछा है जो आपने बहुत बार किया होगा। E की power x f x plus f dash x, तो इसका जो इंटीग्रेशन है वो तो होगा e की power x f x plus c, ठीक है। अब e की पावर x सभी ऑप्शन में दिया गया है, आपको बस एफ एक्स निकालना है, मीन्स आपको इसको सिंप्लीफाई करना है। तो अब ये क्वेश्चन बचा आपका ट्रिग्नोमेट्री का, ठीक है, इंटीग्रेशन का काम यहाँ कंप्लीट हो जाता है, लेकिन चलिए क्योंकि हमें तो सॉल्व तो करना ही है तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखो कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, यहाँ पर cos x है, इसको ऊपर नीचे cos x से मल्टीप्लाई कर लीजिए पहले तो, तो यहाँ भी आ जाएगा cos x। क्यों किया? क्योंकि इधर भी cos x था, इधर भी cos x आएगा, और ऊपर cos square आने से हमारे को एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म मिलेगी। cos square x को लिख सकते हो आप one minus sine square x, और उसमें से आपका क्या होगा, उसके फैक्टर जब करोगे तो one minus sine x into one plus sine x ऐसा आएगा। और डिवाइड में भी है आपके पास में एक factor one plus sine x into cos x, ठीक है। इसके साथ में भी एक फैक्टर और है यहाँ पर, that is two sine x plus one. अभी मैं सिर्फ इस दूसरे वाले फैक्टर को देख रहा हूं, तो इसमें से देखो आपके पास में वन प्लस साइन एक्स का फैक्टर ऊपर नीचे से कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। अब देखो इसमें भी cos x बचा, इसमें भी cos x, तो ये आ जाएगा अपने पास में एलसीएम cos x, उधर है अपने पास में ऊपर two sine square x minus one, और यहां हमारे पास में दो फैक्टर्स बच गए, एक तो है हमारे पास में प्लस के अंदर है, बिल्कुल प्लस में है वन माइनस साइन एक्स, और दूसरा फैक्टर है हमारे पास में one plus two sine x, ठीक है ना। उस one plus two sine x उसको आप उल्टा भी लिख सकते हैं। इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, अब आपका आंसर आ जाएगा। देखो इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सिंप्लीफिकेशन के लिए, तो टू साइन स्क्वायर एक्स को मैं एस लिख रहा हूं, two s square minus one, यहां से आएगा plus one minus two plus two, one into plus two s plus two s, माइनस एस और minus two s square divide by cos x को सी लिखा है, है ना, साइन एक्स को एस, कॉस एक्स को सी। देखो वन से वन गया, टू एस स्क्वायर से टू एस स्क्वायर गया, तो two sine x minus sine x that is sine x divide by cos x. क्या होता है बच्चों, टेन एक्स। तो एक्चुअली जो आपका एफ एक्स है वो क्या है बच्चों, टेन एक्स है। और ऐसा कौन से ऑप्शन में है, पहले ही ऑप्शन में, तो यही है बच्चों हमारा सही आंसर क्वेश्चन नंबर थर्टीन के अंदर। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के बारे में। आइए देखते हैं क्या करना है हमें इस क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारे पास में अगेन इंटीग्रेशन से, ठीक है। इसमें भी देखो आ, हमें इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करना है, इंडेफिनेट इंटीग्रेशन है ये भी। कैसे करेंगे? आ, जब भी देखिए आपके पास में अगर क्वाड्रेटिक से बड़ा कोई भी एक्सप्रेशन आता है तो हमारी एक ही थिंकिंग होती है, f dash x by f x हमेशा बनेगा, चाहे एडवांस में आए चाहे मेंस में आए, कहीं पर भी क्वेश्चन आए हमेशा ऐसा ही फॉर्मेट बनेगा। ऊपर थ्री को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि इसको एक्स क्यूब बना लिया जाए तो काम हो जाएगा, तो नीचे से एक्स को कॉमन निकालिए तो नीचे आ जाएगा one by x square, x बाहर निकालोगे तो एक्स स्क्वायर, यहां बचेगा आपके पास में x cube plus x common लिया वन प्लस एक्स की पावर माइनस वन, ठीक है। और ऊपर है आपके पास में थ्री एक्स की power four minus one into d x, x square से डिवाइड कर दो, so three x square minus x की power minus two divide by x cube plus one plus x की power minus one into d x. देखिए डिफ्रेंशिएशन करके थ्री एक्स स्क्वायर वन का zero minus one into x की power minus two into d x, तो बिल्कुल ये है आपके पास में एफ डैश बाई एफ, ठीक है। इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग नहीं, लॉग नहीं, एफ को अगर मैं, अच्छा इसका स्क्वायर भी था ना नीचे, हाँ एफ स्क्वायर हो जाएगा ये, ठीक है, तो लॉग नहीं आएगा। एफ स्क्वायर को एफ को टी पुट करोगे तो यह बनेगा आपके पास में one by t square into d t, that is minus one by t plus c. T किसको पुट किया था हमने, एफ को, so that is minus one upon f plus c, ठीक है। एफ हमने किसको माना था, इसको, ठीक है, इसको वैल्यू वापस सब्स्टिट्यूट कर दो तो यहां से आएगा हमारे पास में कितना, देखो ध्यान से, माइनस वन, माइनस साइन आएगा पहली बात, देखो माइनस साइन दो ऑप्शन में दिया गया है, पहले और चौथे के अंदर। अब देख लेते हैं एग्जैक्टली आ क्या रहा है। So minus one divide by x cube साथ में है प्लस वन प्लस एक्स की पावर माइनस वन, एक्स की पावर माइनस वन कहीं है नहीं, तो इसमें जब आप एलसीएम लोगे तो ऊपर एक x आएगा ना, x plus one कहीं नहीं आएगा, तो आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो सही है। बाकी यहाँ फोर आ जाएगा, यहाँ x आ जाएगा और यहाँ पर बाद में वन आ जाएगा। क्लियर? तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्लियर है सभी को? बड़ा ही लॉजिकल क्वेश्चंस, बहुत बार ऐसा मेंस में आ चुका है, एडवांस में भी आ चुका है। आप भी जब ऐसा क्वेश्चन आए तो इसी तरीके से उसको टैकल करें। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के बारे में। क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के अंदर आपको अगेन एक इंडेफिनेट इंटीग्रेशन दिया गया है जो करना है आपको। करते हैं देखो, x की power four plus one divide by x की power six plus one into d x. ठीक है, क्वेश्चन करते टाइम थोड़ा सा ऑप्शंस को भी देख ले। देखो tan inverse x, tan inverse x cube, cot inverse x, cot inverse, tan inverse x cube, इस टाइप के ऑप्शंस दिए गए हैं। तो आइए देखते हैं कि कौन सा ऑप्शन सही आंसर है। ठीक है, चलिए तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले देखो क्या आ रहा है थिंकिंग में। ऑप्शंस को, क्वेश्चन को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि नीचे जैसे वन प्लस एक्स स्क्वायर बनेगा ना, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर बनने के लिए मैंने इसको a cube plus b cube का फॉर्मूला लगा दिया, तो ये बन गया x square plus one into a plus b a square minus a b plus b square, ऐसा आएगा इंटू डी एक्स। अब देखो अगेन x की पावर फोर प्लस वन ऊपर भी है नीचे भी, तो इसको देखते हुए मैंने क्या किया, इसमें से माइनस एक्स स्क्वायर कर दिया और प्लस एक्स स्क्वायर कर दिया। अब क्या किया मैंने, इस फैक्टर को अलग डिवाइड कर दिया और इसको अलग कर दिया। ऐसा करने से क्या होगा, देखो जब ये वाला फैक्टर इससे कट जाएगा तब तो बचेगा one upon x square plus one, तो ऊपर वाला फैक्टर तो कट गया इससे, और दूसरे वाले के अंदर क्या होगा, देखो दूसरे वाले में ऊपर तो एक्स स्क्वायर ही है, ठीक है, अब लेकिन नीचे दोनों फैक्टर है, लेकिन हमें तो दो फैक्टर नहीं चाहिए थे। अच्छा पहले हम कर नहीं पा रहे थे इसलिए हमने फैक्टर किए थे, अब इनको दोनों को वापस मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लीकेशन करने की जरूरत नहीं, वही आएगा क्योंकि उसी का फैक्टर किया था हमने। तो x की power six plus one into d x. अब देखो आपको क्लिक कर गया होगा, इसका इंटीग्रेशन तो सीधा कर सकते हो, इसमें x cube को t substitute कर दीजिए, x cube को अगर आप t मानेंगे तो three x square into d x कितना आ जाएगा बच्चों, dt। तो इसका तो आंसर आ जाएगा बच्चों टेन इनवर्स एक्स प्लस, इसमें पहले सब्स्टिट्यूशन करो, x square into d x है बच्चों dt by three, तो वन बाई थ्री को बाहर, इधर d t divide by t square plus one.
ठीक है, तो ये भी क्या बन गया बच्चों, ये भी टेन इनवर्स टी। तो टेन इनवर्स टी जब आप यहाँ पुट करेंगे टी की वैल्यू, तो ये बन जाएगा आपके पास टेन इनवर्स टी। टी किसको माना था हमने, एक्स क्यूब को, और डिवाइड बाई थ्री और प्लस सी। ऐसा है कोई ऑप्शन? तो बिल्कुल है बच्चों, हमारा जो फोर्थ ऑप्शन है वही है बच्चों यहाँ पर सही answer, tan inverse x plus tan inverse x cube by three plus c. ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 15। चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16 के बारे में। क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर 16 है बच्चों हमारा किससे, question number 16 again indefinite integration के बड़े क्वेश्चंस आ रहे हैं पेपर के अंदर। चलिए देखते हैं क्या करना है। सबसे पहले x, देखो ये ब्रैकेट में लिखा हुआ है, ठीक है ना, ये इंटीग्रेशन का साइन है सिर्फ, है ना, इसमें f वगैरह कहीं नहीं है, x लिखा गया है, root over one plus x square into log over this. ठीक है, इसे हमें इंटीग्रेट करना है। चलिए इसको इंटीग्रेट करते हैं। एक काम करते हैं ना, इसमें इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स का यूज कर लेते हैं। ठीक है, कैसे यूज करेंगे आइए देखते हैं। हाँ, क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 के अंदर देखो अपने को इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स का यूज कर लेते हैं यहाँ पर। तो ये जो पहला जो फंक्शन है वो माना हमने x divide by root over one plus x square, इसको तो इंटीग्रेट करेंगे, और दूसरे वाले को क्या करेंगे बच्चों, डिफ्रेंशिएट कर लेंगे, क्योंकि लॉग में डिफ्रेंशिएशन से आसान होती है generally question. One plus x square into d x. तो ये तो है बच्चों हमारा सेकेंड फंक्शन, और ये है, सॉरी ये है सेकेंड फंक्शन और ये है हमारा फर्स्ट फंक्शन। लॉग का डिफरेंशिएशन आसान, एल्जेब्रा का इंटीग्रेशन आसान, जनरली ऐसा होता है, हमेशा नहीं होता, जनरली ऐसा होता है। चलिए देखते हैं, इसको इंटीग्रेट करने के लिए इसमें वन प्लस एक्स स्क्वायर को हम सब्स्टिट्यूट कर लेते हैं बच्चों टी स्क्वायर, ठीक है ना, उसको देखो अलग से कर लेते हैं उसका इंटीग्रेशन, ताकि फिर सब्स्टिट्यूशन कर लेंगे अपन सीधा। वन प्लस एक्स स्क्वायर को टी स्क्वायर माना तो एक्स इंटू डी एक्स बराबर आ जाएगा बच्चों टी इंटू डी टी, ठीक है, उसका इंटीग्रेशन ही कर लेते हैं अलग से। तो ये आ जाएगा t d t divide by one plus x square की जगह जब टी स्क्वायर पुट करोगे तो इसका रूट भी है तो वो भी टी हो जाएगा, तो टी से टी कट जाएगा और ये टी आ जाएगा, और टी का मतलब क्या हुआ वापिस वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये आएगा, बिल्कुल आएगा। ऐसे इसका डिफ्रेंशिएशन भी अलग से कर लें, चलो इसका डिफ्रेंशिएशन भी अलग से ही कर लेते हैं, ठीक है, ताकि फिर वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर लेंगे सीधा। इसका डिफ्रेंशिएशन करना है क्योंकि एक साथ अगर बार बार लिखेंगे ना सबको तो बड़ा हो जाएगा। तो देखो इसका डिफ्रेंशिएशन में क्या करेंगे, इधर कर लेते हैं नीचे, लोग इसको dy by D x की बात करें ना, इसको y मान ले तो पहले log का डिफ्रेंशिएशन होगा, ये नीचे आ जाएगा x plus root over one plus x square. इसके बाद में x plus root over one plus x square का होगा तो ये है वन, x का डिफ्रेंशिएशन वन प्लस रूट का क्या होता है बच्चों one upon two root one plus x square और साथ में वन प्लस एक्स स्क्वायर का टू एक्स, यही होगा। टू से टू कट जाएगा और एलसीएम लोगे तो देखो root one plus x square plus x आएगा, नीचे भी ये है तो ये भी कट जाएगा और सिर्फ ये बचेगा root over one plus x square. देखो बड़ा आसान हो जाएगा क्वेश्चन, इसको इंटीग्रेट करोगे तो ये आएगा, डिफ्रेंशिएशन उसका करोगे तो ये आएगा। तो क्या होगा देखो, उसका इंटीग्रेशन लिखेंगे पहले, उसका इंटीग्रेशन होगा बच्चों root over one plus x square into first function as it is log x into root over one plus x square, ये तो पहली टर्म। फिर माइनस दूसरी टर्म, दूसरी टर्म में क्या करेंगे, उसको तो इंटीग्रेट और इसको डिफ्रेंशिएट, तो इसका डिफ्रेंशिएशन आया था root over one plus x square और उसका इंटीग्रेशन आया था root over one plus x square, तो ये कट जाएगा, तो यहां से आ जाएगा माइनस एक्स आ जाएगा इस टर्म के साथ में, ठीक है ना, ये टर्म एज it is. अब देखो ऐसा कौन सा ऑप्शन है, सबसे पहले तो root one plus x square, एक तो देखो पहले में और एक चौथे में, इन दो में ही आ रहा है। इसमें लॉग स्क्वायर दे रखा है तो लॉग स्क्वायर तो आ ही नहीं रहा है कहीं पर, टू भी नहीं आ रहा है अपने पास में ऐसा, तो यही होगा। और साथ में देखो माइनस एक्स भी आ रहा है तो इसमें प्लस एक्स दे रखा है, तो यहाँ से भी कंफ्यूजन दूर। तो पहला ऑप्शन जो है सिक्सटीन में वही है बच्चों हमारा सही आंसर। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के अंदर क्या करना है देखो हमें, हाँ इसमें भी देखो हमें एक इंटीग्रेशन दिया गया है, ठीक है। क्या है इंटीग्रेशन, log x minus e की ई बाई एक्स और वन बाई एक्स। तो देखो कैसे करना है, बाहर वन बाई एक्स दे रखा है, तो पहले तो देखो इस log वाली टर्म को थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, l n x minus l n e की पावर x, अच्छा ये भी e होता है बच्चों, ठीक है, और डिवाइड बाई x ऐसा है। फिर आगे चलते हैं, देखो l n x by x, ठीक है, और x बाहर आ जाएगा, e to the base e तो क्या होता है बच्चों वन, तो x minus x divide by x, और इसको इंडिविजुअली आपको क्या करना है बच्चों, इंटीग्रेट करना है। अब देखो या तो x cut जाएगा dx, इसमें log x को t मान लो पहले वाले में, तो फर्स्ट वाले में अगर ln x को t put करूंगा तो one by x into d x कितना आ जाएगा बच्चों dt, तो ये तो आ जाएगा देखो t into D T और माइनस ये तो सीधा हो जाएगा x, x x cut गया तो माइनस x आएगा।
T का इंटीग्रेशन कितना होगा, t square by two minus x और प्लस सी। टी की वैल्यू वापस पुट करेंगे तो आएगा l n square x by two minus x plus c. ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन था बच्चों, अगर आपने ध्यान से किया होगा तो सभी का सही हुआ होगा। थर्ड ऑप्शन आएगा 17 के अंदर और यही है आपका करेक्ट आंसर। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 18 के बारे में। क्या है आइए देखते हैं। अच्छा, this is my favourite topic, Boolean expression, ठीक है ना। टोटोलॉजी कौन सा एक्सप्रेशन होगा, आइए देखते हैं बच्चों। देखो कैसे करते हैं इसको। आप सभी बच्चों ने सेट थ्योरी पढ़ी है बच्चों, हमेशा ऐसा क्वेश्चन जब भी आए उसको सेट थ्योरी से ही आपको करना है, ठीक है। और दूसरी चीज टोटोलॉजी पूछी है तो ज्यादा चांस यही होगा कि यूनियन वाले जो ऑप्शंस है ना उसमें से आएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि कौन सा होगा एग्जैक्टली और यूनियन वाले ही क्यों आते हैं, आ, उसके बारे में भी बात करते हैं। ऐसा जरूरी नहीं है कि यूनियन इंटरसेक्शन वाला भी आ सकता है, और ज्यादा चांस ये है कि क्योंकि चारों में से एक सही है तो पहले यूनियन वाला देखिए, वहीं से टोटोलॉजी आएगा। बच्चों P intersection P and Q का मतलब होता है ए इंटरसेक्शन बी के बराबर। तो ये जो P and Q जो है आपके पास में, इसका मतलब ये हुआ बच्चों दो सेट का इंटरसेक्शन, ये इसी को रिप्रेजेंट करता है यहां पर भी बुलियन एक्सप्रेशन में भी, ठीक है। इसके बाद में ये तो क्या हो गया P and Q, ऐसे ही दूसरे वाला आप और बना लो, ठीक है ना। आपको ये जो चार एक्सप्रेशन है ना, चारों का देखो वेन डायग्राम, P और Q का मतलब होता है बच्चों A union B, आप सबको पता है A union B क्या होता है बच्चों, ये पूरा, ठीक है। फिर बनाते हैं देखो आ, तीसरा वाला, तीसरा वाला क्या है हमारे पास में, P and Q, P and negation of Q। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ बच्चों आपके पास में A intersection B बार। इसका क्या मतलब होता है, A के साथ में इंटरसेक्शन लेना है B को छोड़ करके, और वो कौन सा पार्ट होता है बच्चों, ये वाला, ठीक है ना। P intersection Q बार का मतलब क्या हुआ, A के साथ में इंटरसेक्शन लेना मीन्स A से बाहर नहीं जाएगा, और Q को छोड़ करके मीन्स B को छोड़ करके, तो ये पार्ट हो जाएगा। और लास्ट में है बच्चों आपके पास में negation of P, sorry negation of P नहीं, P और नगेशन ऑफ Q। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ P के साथ में और लेना है बच्चों, P के साथ में और लेना है मतलब P तो आएगा ही आएगा पूरा, ठीक है ना, यूनियन में P तो आएगा ही, अब Q को छोड़ करके बाकी और आ जाएगा पूरा, तो Q को छोड़ दो, बाकी पार्ट कौन सा बचा, ये वाला, ठीक है ना। अच्छा टोटोलॉजी का मतलब ये हुआ कि जब आप यूनियन लोगे, ठीक है, तो आपके पास में यूनिवर्सल सेट के बराबर आना चाहिए। तो देखो किसका यूनियन यूनिवर्सल सेट के बराबर आएगा, देखो अगर आप इसको और इसको अगर मिलाते हो पहले और आखिरी को, ठीक है ना, अच्छा यहीं से देख लेते हैं, इसके साथ में P and negation, इन दोनों को मिलाने से क्या आपके सामने यूनिवर्सल सेट आएगा? तो बिल्कुल नहीं आएगा, इसमें तो सिर्फ ए आएगा, इसमें दोनों के बीच का आएगा, तो यहां से तो पी वाला सेट बनेगा, यूनिवर्सल सेट नहीं बनेगा। क्या इनसे और इनसे दोनों से बन जाएगा? तो बिल्कुल बनेगा बच्चों, क्योंकि देखो इसमें ए और बी दोनों आ गए और इसमें ए और बी को छोड़ करके बाकी पूरा आ ही रहा है, तो इन दोनों से आपके पास में क्या बनेगा? यूनिवर्सल सेट। और जब यूनिवर्सल सेट बन जाता है वही होती है बच्चों आपकी टोटोलॉजी। तो फोर्थ ऑप्शन आपका सही है। बाकी आप सेकंड, फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन को भी यहाँ पर चेक कर सकते हैं, वो दोनों ऑप्शंस आपके क्या होंगे बच्चों? गलत होंगे। ठीक है, टोटोलॉजी का मतलब हुआ यूनिवर्सल सेट। ठीक है ना, कई बार क्वेश्चन बच्चों पॉलिसी का भी आता है। ठीक है ना, पॉलिसी का मतलब होता है कोई भी एलिमेंट नहीं आना चाहिए, वहां पर नल आ जाना चाहिए। ठीक है ना, कहीं पर भी आपका डैश डैश नहीं आता है। ठीक है, इस टाइप के जो भी क्वेश्चन आते हैं आपके मैथमेटिकल रीजनिंग के, उसको आप अपने सेट थ्योरी की हेल्प से बड़े ही आसानी के साथ में सॉल्व कर सकते हैं। चलें आगे, चलिए बात करते हैं next question, that is question number 19। क्या है देखो, क्वेश्चन नंबर 19 जो है हमारे पास में, ये क्वेश्चन डिपेंड है हमारे पास में किससे? स्टैटिक्स से। ठीक है ना, मीन मीडियन मोड से। क्या करना है आइए देखते हैं। If the frequencies of the values 0, 1, 2, 3 up to n for a variant are proportional to these numbers, ठीक है, then variance x is equal to। चलो देखो आपको वेरिएंस निकालना है बच्चों, वेरिएंस का क्या फॉर्मूला होता है? अगर फ्रीक्वेंसी दी हुई होती है तो आप सबको याद होना चाहिए, इसके अंदर आपके पास में फॉर्मूले बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। Sigma X I square into F I divide by number of observation, ठीक है ना, माइनस एक्स बार, एक्स बार का मतलब हुआ मीन का होल स्क्वायर, बराबर होता है बच्चों आपके पास में वेरिएंस सिग्मा स्क्वायर। ठीक है ना, सिग्मा स्क्वायर को ही वेरिएंस बोलते हैं। और अगर बच्चों स्टैंडर्ड डेविएशन दिया जाता है, ठीक है ना, अगर स्टैंडर्ड डेविएशन पूछा जाता है तो अपन सिग्मा निकालते हैं, बट फिलहाल क्योंकि हमें वेरिएंस पूछा है that means हमें सिग्मा स्क्वायर ही कैलकुलेट करना है। ठीक है, अब देखो बच्चों ये चीजें करने के लिए हमें X I square into F I भी चाहिए और एक्स बार भी चाहिए। तो एक्स बार का मतलब होगा बच्चों यहां पर पहले तो sigma X I F I divide by N. ठीक है, ये कैसे निकलेगा देखो, अपने को एक्स आई भी दे रखे हैं, एक्स आई का मतलब ये हुआ 0 1 2 3 अप टू एन, और एफ आई का मतलब हुआ N C zero, N C one, N C two, इसके समानुपाती है, मतलब यही आपके पास में क्या हो जाएगी, आ, आपकी बारंबारताएं हो जाएगी। ठीक है, अच्छा बाई चांस अगर आप वो नहीं लेते हैं, आ, समानुपाती दे रखा है, एक तो कांस्टेंट आएगा, वो ऊपर भी आएगा एन में भी आएगा, वो कट जाएगा। ठीक है, तो जीरो के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो zero plus one into N C one plus two into N C two up to N into N C N, ठीक है, और डिवाइड बाई एन का मतलब क्या हुआ, सिग्मा एफ आई, ठीक है ना। इस एन की जगह पर आप सीधा सिग्मा एफ आई भी यूज कर सकते हो, means total number of observation means frequencies का सम होता है, ठीक है। तो वो आएगा आपके सामने कितना, N C zero plus N C one plus N C two up to N C N. ये देखो बाइनोमियल थ्योरम में हम पढ़ते हैं, ठीक है, ये डिफरेंशिएशन वाली सीरीज होती है, ये आपके पास में बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स की सीरीज होती है। ऊपर वाले का आंसर होता है n into two की पावर n minus one और नीचे वाले का आंसर होता है टू की पावर n। To की पावर n cut जाएगा और आपके सामने आंसर आ जाएगा बच्चों n by two, ठीक है। तो ये तो आ गया हमारे पास में x बार। ऐसे ही सिमिलरली आप X I square into F I निकाल सकते हैं। इसका मतलब क्या होगा बच्चों, sigma X I square into F I square मैं यहीं पे निकाल लेता हूं, फिर N by two upon N by two का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो इसका मतलब होगा बच्चों one square into N C one, क्योंकि जीरो पर तो जीरो हो जाएगा, फिर से two square into N C two up to कितना आएगा आपके सामने, अप टू आपके सामने आएगा n square into N C N. नीचे तो सिग्मा एफ आई आपके पास में टू की पावर एन ही आएगा और माइनस एन बाई टू का होल स्क्वायर। ये भी देखो बाइनोमियल थ्योरम में हम पढ़ते हैं, बाकी आप यहाँ पर निकाल भी सकते हो अगर आपको याद नहीं है तो वन प्लस एक्स की पावर एन का कोएफिशिएंट्स एक्सपेंशन लिख करके मैं डायरेक्ट फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ, आप चाहो तो निकाल सकते हो। इसका फॉर्मूला होता है आपके सामने क्या, एक बार x का डिफरेंशिएशन होता है क्योंकि इसको x से मल्टीप्लाई करना होता है, तो पीछे बचेगा आपके पास में n into two की पावर n minus one, और एक बार आपको x one plus x की पावर n minus one का डिफरेंशिएशन करना होता है तो उसमें n पहले से रहेगा, n minus one into two की पावर n minus two और डिवाइड बाई टू की पावर n और minus n square by four. ये होगा बच्चों आपका कंप्लीट आंसर। अब आप इसको सिंप्लीफाई कर सकते हो, टू की पावर n आपका बच्चों यहां से कट जाएगा, तो पीछे जो बचेगा उसको लिख लेते हैं अपन। यहां पर आएगा n by two, पहले वाली टर्म n by two, फिर यहां से आएगा आपके सामने n square by four plus n square by four, ठीक है ना, क्योंकि n by one by four यहां से आएगा इंटू एन स्क्वायर, और फिर आएगा बच्चों आपके पास में माइनस एन बाई फोर, ठीक है। ये तो पहली वाली टर्म हुई, और ये साथ में sigma X I X bar का स्क्वायर भी है माइनस में, so that is n square by four. तो ये तो कट जाएगा बच्चों, इसका एलसीएम लोगे तो फोर आएगा, two n minus n that is n by four, और यही है बच्चों हमारा answer, that is third option, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर 19 का जो सही आंसर है बच्चों वो कौन सा होगा आपका, तीसरा जो ऑप्शन है वही है बच्चों सही आंसर। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 20 के बारे में।
क्या है ये देखिए, हमारे जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उनका लास्ट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में देखिए हमें क्या करना है, आइए देख लेते हैं। A function f satisfying f dash x, f dash of sin x बराबर cos square x for all x and f of 1 will be 1 and then हमें बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। देखो f dash of sin x बराबर है अगर, तो cos square x को भी लिख सकते हैं बच्चों हम 1 माइनस साइन स्क्वायर x। अब क्योंकि ये x की सभी जो भी वैल्यूज है फॉर ऑल x लिखा हुआ है, सभी को सेटिस्फाई कर रहा है, that mean sin x की x की डोमेन ऑल रियल नंबर्स है, तो वो सभी वैल्यूज के लिए मैं इसको क्या लिख सकता हूं बच्चों, f dash of t मान लिया मैंने, तो ये कितना आ जाएगा 1 minus t square. Sine x को अगर t मान लिया तो ये क्या बन गया 1 माइनस टी स्क्वायर, ठीक है। अब ये एक नया फंक्शन बन गया मेरे पास, इस फंक्शन को मैंने क्या कर दिया, x से रिप्लेस कर दिया, तो f dash x बराबर कितना आ जाएगा 1 माइनस एक्स स्क्वायर, और इसको दोनों साइड अगर आप इंटीग्रेट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, तो f of x will be equal to कितना आ जाएगा, function f satisfying this for all means आपको फंक्शन निकालना है f, तो वो आएगा बच्चों आपका x minus x cube by three plus c, ठीक है। और c निकालने के लिए आपको वैल्यू दी गई है, f of 1 की वैल्यू 1 है, सो 1 बराबर 1 minus one by three plus c, 1 से 1 कट जाएगा, सो c की वैल्यू आ जाएगी आपकी 1 by three, so x minus x cube by three, वैसे तो एक ही ऑप्शन दिया है आपको ऐसा, ठीक है, तो कंफ्यूजन की कहीं बात ही नहीं है, थर्ड ऑप्शन होगा। बाकी c की वैल्यू वन बाई थ्री आएगी, वो वैल्यू जब यहाँ वापस पुट करेंगे तो ये बनेगा आपका कंप्लीट फंक्शन। और थर्ड ऑप्शन जो है हमारे पास में वो जो सॉरी थर्ड नहीं, ये कौन सा ऑप्शन है, हाँ बिल्कुल थर्ड ऑप्शन है। यहाँ से हमारे पास में कितना आ रहा है x, क्योंकि यहाँ पर वन आएगा तो इसका आ, होगा x और साथ में आएगा यहाँ पर x cube by three, x cube by three और साथ में आएगा हमारे पास में वन बाई थ्री, ठीक है, क्योंकि f dash of sine x बराबर हमें ये दे रखा है तो उसके करस्पॉन्डिंग यही आंसर हमारा सही आएगा। सो 20 के अंदर क्वेश्चन नंबर 20 का थर्ड ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा। क्लियर है बच्चों? चलिए बच्चों आगे स्टार्ट करते हैं और नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग इंटीजर टाइप क्वेश्चंस के बारे में। सो इंटीजर टाइप क्वेश्चन के अंदर बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 के बारे में। देखिए क्या दिया है हमें क्वेश्चन नंबर 1 के अंदर। क्वेश्चन नंबर 1 में आपको कहा गया है कि let C be the curve y बराबर x cube where x takes all real values, the tangent at A meets the curve again at B, the gradient at B is k time the gradient at A, then k is equal to क्या है देखो, एक वक्र है y बराबर एक्स क्यूब, ठीक है, और इसके किसी बिंदु A के ऊपर आपको क्या करना है, एक स्पर्श रेखा खींचनी है जो वक्र को बिंदु B पर दोबारा मिलती है। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं है कि बिंदु B पर भी वो स्पर्श रेखा होगी, बिंदु B पर वो उसको क्या कर रही है, उसको कट करके जा रही है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे सामने बन सकते हैं। तो चलिए हम लोग बात करते हैं सबसे पहले, एक सेकेंड, हाँ, सो हम लोग बात करते हैं देखिए कि आ, किस तरीके से, तो आ, जो भी हमारे पास में कर्व है, फॉर एग्जांपल इस टाइप का ये कर्व है, ठीक है ना, क्यूबिक इक्वेशन है। माना कि इस पॉइंट के ऊपर हमने क्या किया है, एक स्पर्श रेखा खींची है, तो ये वापस कट कर सकती है दोबारा किसी पॉइंट बी पर, और ये पॉइंट ए हमारे को क्या दे रखा है, जिसके ऊपर स्पर्श रेखा हमें खींचनी है। क्लियर है? यदि बिंदु बी पर ढाल बिंदु ए पर ढाल की के गुनी है तो के बराबर क्या होगा। अच्छा, इसका क्या मतलब हुआ, देखो कि the ten, देखिए इंग्लिश में पढ़ा, if the gradient at B is k time the gradient at A. इसका मतलब ये हुआ कि अगर बिंदु बी के ऊपर अगर हम कोई टेंजेंट खींचते हैं, ठीक है, तो उस टेंजेंट की स्लोप और बिंदु ए के ऊपर जो टेंजेंट है उसकी स्लोप का रेशियो क्या है। तो इसके अंदर अब इस लाइन का कोई मतलब नहीं है, जो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया इसके ऊपर एक टेंजेंट और ये जो टेंजेंट है इन दोनों की ढाल का रेशियो आपसे पूछा है, दोनों की ग्रेडियंट का रेशियो पूछा गया है, ठीक है। तो चलिए देखिए कैसे करेंगे, बहुत ही आ, सिंपल तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पर बिंदु ए के अंदर कोऑर्डिनेट्स मान लेते हैं, इस कर्व के हिसाब से हम small t comma t cube. अच्छा, टी क्यूब क्यों हुआ, क्योंकि x को अगर मैं स्मॉल टी पुट करूंगा तो y कितना आ जाएगा मेरे सामने, टी क्यूब। ऐसे ही यहाँ पर बिंदु b दे रखा है, बिंदु b भी हमें मानना पड़ेगा, तो बिंदु b को मान लेते हैं for example capital T comma T cube, ठीक है। और अब हमें क्या करना है, हमें इस स्पर्श रेखा, ये जो इक्वेशन है इसके ऊपर दो बिंदु है, तो इन दो बिंदुओं से हम इसकी ढाल निकाल सकते हैं। और दूसरा, क्योंकि ये इस पॉइंट पर टेंजेंट है तो इस वाले पॉइंट पर हम जो इसकी ढाल है, जो इसकी स्लोप है, वो हम किससे निकाल सकते हैं, डिफरेंशिएशन की हेल्प से भी निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले तो इसको डिफरेंशिएट किया, so d y by d x बराबर कितना आ जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर। इसमें ये पॉइंट पुट कर दें तो यहाँ से हमें मिलेगा थ्री टी स्क्वायर। ये आ गई हमें पॉइंट ए के ऊपर इसकी ढाल थ्री टी स्क्वायर। और दूसरी अपन इन दोनों पॉइंट से निकाल सकते हैं। सो पॉइंट से जो ढाल आएगी वो कितनी आ जाएगी, t cube minus t cube divide by t minus t. और ये किसके बराबर है, क्योंकि देखो इन दोनों पॉइंट से निकालेंगे तो भी इसी लाइन की ग्रेडियंट आएगी हमारे पास, और ये भी इसी लाइन की ग्रेडियंट है, that means ये दोनों बराबर होंगे। तो यहाँ पर रख दीजिए थ्री टी स्क्वायर। इसमें से देखिए t minus T इसका एक फैक्टर हो जाएगा तो उससे वो कट जाएगा, so t square plus t square plus t into t minus three t square equal to zero.
इसके फैक्टर्स बना लीजिए, इसके दो फैक्टर्स बनेंगे, देखिए t minus t and t plus two t, ठीक है। फैक्टर करके देख लीजिए आप लोग, ये दो फैक्टर्स आएंगे इसके। अब देखिए ये पहला वाला तो जीरो हो नहीं सकता, क्योंकि पहला जीरो हो गया तो फिर दोनों पॉइंट्स क्या हो जाएंगे, कोइंसाइड कर जाएंगे, जबकि हमें बोले गए कि ए और बी दोनों डिफरेंट पॉइंट्स है, ठीक है। इसका मतलब ये तो जीरो नहीं है, तो दूसरे वाले से आ जाएगा टी बराबर माइनस टू टी, ठीक है। तो इस वाले की ढाल तो हमारे पास में एम वन बराबर कितनी थी, थ्री टी स्क्वायर, और पॉइंट बी के ऊपर अगर मैं ढाल निकालूं एम बी, ठीक है, तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, वो भी इसी में पुट करनी है, लेकिन यहाँ पर जो पॉइंट है वो अपना क्या है, टी कॉमा टी क्यूब, तो इसकी जो ढाल आएगी वो कितनी आएगी, थ्री टी स्क्वायर। हमें क्या पूछा है, बी तथा ए की ढाल का रेशियो के दे रखा है या ये दे रखा है, ये के गुना है, ठीक है। तो अगर मैं M B divide by M A निकालूं तो वो कितना आएगा, देखो वो आ जाएगा मेरे पास three t cube divide by three t square. अब लेकिन टी तो मैंने अपने हिसाब से लिया था, ठीक है, तो टी को मेरे को हटाना है, और टी को कैसे हटाएंगे, इसकी हेल्प से, ये जो हमारे पास में आया था यहाँ से कैपिटल टी की जगह माइनस टू टी पुट कर दीजिए, so that is four t square divide by t square, t square से टी स्क्वायर आ जाएगा, कट जाएगा, तो ये आ जाएगा फोर। That means जो के होगा आपके पास में, उस के की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर। तो इसका आपको जो आंसर अपनी आंसर की में भरना है वो क्या भरना है, जीरो फोर। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसके अंदर हमें क्या करना है, देखो इसके अंदर हमें एक फंक्शन दे रखा है और हमें इस फंक्शन के क्रिटिकल पॉइंट्स पूछे गए हैं। देखिए क्रिटिकल पॉइंट्स जब भी आपको निकालने हो तो बहुत सारे पॉइंट्स चीजें होती है जहां से क्रिटिकल पॉइंट्स निकलते हैं और उन सभी पॉइंट्स के बारे में हमें वन बाय वन बात करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं, देखिए कैसे ये जो x की पावर थ्री बाई फाइव है इसके बारे में, और इसके बारे में भी दो चीजें देखेंगे अपन, क्योंकि क्रिटिकल पॉइंट आपके पास में पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन से भी आ सकते हैं और क्रिटिकल पॉइंट आपके पास सामने और कहां से आ सकते हैं, क्रिटिकल पॉइंट आपके पास में लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा से भी आ सकते हैं। तो अगर मैं पहले वाले फंक्शन को अगर डिफ्रेंशिएट करूं तो y बराबर कितना आएगा, x की power three by five, so d y by d x कितना आ जाएगा, d y by d x आ जाएगा three by five into x to the power minus two by five. इसको थोड़ा इस तरीके से लिख लीजिए, three by five into x to the power one by five का होल स्क्वायर, ठीक है ना, ताकि अपने को पता रहेगा कि ये हमेशा पॉजिटिव रहेगा d y by d x, ठीक है। ऐसे आगे चलते हैं, इसको डबल डिफरेंशिएशन कीजिए, d two y by d x square, ये आ जाएगा आपके पास माइनस टू बाई फाइव, फिर बाहर आएगा so minus six by twenty five into x to the power minus seven by five. इसको नीचे लिखें तो ये आएगा देखो minus six by twenty five into one upon x की पावर वन बाई फाइव की पावर सेवन। तो इसमें तो स्क्वायर आया था बट इसके अंदर पावर सेवन आ रही है, तो ये हमारे काम का पॉइंट रहेगा। चलिए पहले एक बार इसके बारे में बात कर लेते हैं। हम क्या करेंगे, हम देखेंगे इसमें कौन कौन से पॉइंट्स है जो हमारे पास में क्या हो रहे हैं जो हमारे पास में क्रिटिकल पॉइंट्स आ सकते हैं। तो सबसे पहले तो देखो dy by D x हमेशा पॉजिटिव, स्क्वायर आ रहा है, x से कुछ भी लेंगे अपन यहाँ पे, ठीक है, हमेशा क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, ठीक है। अच्छा, आप इसी की हेल्प से भी पता कर सकते हो कि यहाँ पर एक पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन आएगा। क्यों? क्योंकि x इक्वल टू जीरो पर ये अनडिफाइंड है और जहां पर भी अनडिफाइंड है वहां पर जब आप बात करेंगे तो इसके इधर भी पॉजिटिव साइन होगा, इधर भी पॉजिटिव साइन होगा, और जहां पर भी dy by D x undefined होता है वो हमारा क्रिटिकल पॉइंट होता है, आप सबको पता होना चाहिए। क्लियर है सभी को? That means x equal to zero जो है वो आपका एक क्रिटिकल पॉइंट है। X इक्वल टू वन तक, क्योंकि ये ग्राफ हमें लेके जाना है तो वन तक इसमें हम आगे चलेंगे। दूसरे वाले से क्या पता चलेगा? दूसरे वाले से ये पता चलेगा जीरो के इधर नेगेटिव है, इधर पॉजिटिव है, ठीक है। अच्छा, इससे ये भी पता चलेगा ग्राफ हमेशा इंक्रीजिंग है पहले वाले से। इससे आपको ये पता चलेगा कि कहां पर ग्राफ आपका कॉनकेव अपवर्ड है, कहां पे कॉनकेव डाउनवर्ड है। क्या तरीका होता है करने का? जहां पर भी पॉजिटिव साइन आता है आपके सामने, ठीक है, तो जब आपका जैसा भी ग्राफ होगा, ठीक है ना, वहां पर जब आप अपना हाथ रखेंगे ग्राफ के ऊपर तो आपका जो थंब है ये आउटसाइड होना चाहिए, ठीक है। That means आपको दो कंफ्यूजन होते हैं कि ग्राफ की शेप ऐसी रहेगी या ऐसी रहेगी, तो ठीक है, देखो इसके ऊपर थंब रखोगे, इस इसमें हाथ रखोगे अपना thumb outside, that means concave upward, और इसके ऊपर रखोगे तो थंब इनसाइड, कॉनकेव डाउनवर्ड। जहां पॉजिटिव है वहां पर कैसा होता है, concave upward. So concave upward means इधर से ग्राफ शुरू होगा और इस पॉइंट तक कॉनकेव अपवर्ड होगा। Negative concave downward, concave downward में थंब इनसाइड जाना चाहिए, ऊपर वाला ग्राफ, ठीक है, यहां से ये आपके सामने क्या जाएगा, कॉनकेव डाउनवर्ड, ठीक है, ताकि आप अपने कॉनकेविटी के क्वेश्चनों को भी सॉल्व कर सके। क्लियर है? ये x इक्वल टू वन तक अपन पहुंच चुके हैं, ठीक है। अच्छा, x इक्वल टू वन पर हमारा फंक्शन चेंज हो रहा है, that means यहां पर आपके पास में आ, कुछ आ, अगर पार्ट हो रहा है तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसको मिटा देते हैं, इसका काम कंप्लीट हो गया है। फिर बात करते हैं सेकेंड वाले के अंदर। इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो आएगा minus three time x minus two का whole square d y by d x, ठीक है ना, ये सेकेंड वाला फंक्शन। इसमें आपको क्या मिलेगा, टू, ठीक है ना, ये भी हमेशा पॉजिटिव है, इधर भी नेगेटिव, इधर भी नेगेटिव, that means ये ग्राफ हमेशा डिक्रीज करेगा, आपका वन से लेकर इनफाइनाइट तक हमेशा डिक्रीज करेगा। एक बार फिर डिफ्रेंशिएशन कीजिए, y डबल डैश बराबर minus six time x minus two, ठीक है ना, टू, टू के इधर नेगेटिव और इधर पॉजिटिव, मींस पहले कॉनकेव अपवर्ड फिर कॉनकेव डाउनवर्ड, that means और कहां पे तक जा रहा है ये टू तक, तो टू पर फिर अपनी कॉनकेविटी चेंज हो रही है, ठीक है, पहले कॉनकेव अपवर्ड, ठीक है ना, थंब आउटसाइड मींस ये वाला, ठीक है, तो यहाँ पर जो ग्राफ बना रहे हो उसमें थंब आपका आउटसाइड होना चाहिए। जब आप अपनी उंगलियां किधर रख रहे हो, राइट हैंड साइड में, डोमेन के अंदर प्लस इनफाइनाइट की तरफ, ये भी ध्यान रखिएगा, तो इस टाइप का ग्राफ बनेगा यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद में कॉनकेव डाउनवर्ड, ठीक है ना, इसके ऊपर देखो अगर आप कॉनकेव डाउनवर्ड बनाओगे तो थंब मीन्स ग्राफ की शेप ऊपर से नीचे की तरफ आएगी, ठीक है, और अपवर्ड के लिए ये रहेगी। अब आप अगर आगे भी ऐसा बना देते हो, ठीक है ना, इसी टाइप का, तब तो वो कैसा हो जाएगा, कॉनकेव अपवर्ड हो जाएगा, बट आपका अब की बार थंब इनसाइड जाना चाहिए जब आप ग्राफ के ऊपर रख रहे हो, ठीक है, तो वो आपके पास में पॉइंट क्या होगा, इस तरीके से जाएगा। तो ये आपका ग्राफ बन गया। ग्राफ बन गया तो अब आप सब कुछ बता सकते हो कितने क्रिटिकल पॉइंट है। अच्छा, क्रिटिकल पॉइंट आप बिना ग्राफ के भी निकाल सकते थे, बट मैंने ग्राफ इसलिए बताया ताकि आप लोग ऐसे क्वेश्चनों में अपना ग्राफ बना सकें। क्लियर? चलिए, ये क्रिटिकल पॉइंट होगा क्योंकि कॉन्केविटी चेंज हो रही है, यहाँ पर आपके पास में फंक्शंस चेंज हो रहे हैं, वैसे भी यहाँ पर पॉइंट बन रहा है तो ये क्रिटिकल पॉइंट है। तीसरा ये भी क्रिटिकल पॉइंट है। तो इस तरीके से हमारे सामने यहाँ पर टोटल कितने क्रिटिकल पॉइंट्स आ गए, तीन क्रिटिकल पॉइंट। और हमसे यही पूछा गया है कि इसके अंदर क्रांतीय बिंदुओं की संख्या कितनी होगी इस फलन के लिए। क्लियर है सभी को? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्या है देखो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number three. Question number three के अंदर देखो हमें क्या करना है, तो ध्यान से देखिए यहाँ पर क्या है, e to the power two minus mod x into x square बराबर वन। ठीक है, ये भी देखो अपन ग्राफ की हेल्प से ही करेंगे और आप सभी को ग्राफ बनाने अच्छी तरीके से आने चाहिए ताकि आप इस टाइप के क्वेश्चनों को अच्छे से सॉल्व कर सके। सबसे पहले तो इसको लिखें, देखो आप इसको ऐसे लिख सकते हो, e square into x square into e to the power minus का मॉड एक्स। एक सेकेंड दोबारा लिखते हैं, देखो ये है अपने पास में e square into e to the power minus mod x into x square बराबर वन। ठीक है ना, पावर को अलग अलग कर दो दोनों को। अब देखो ये ई स्क्वायर तो कांस्टेंट है, ये कोई दिक्कत नहीं कर रहा है, इसको इधर ही रख लो एक्स स्क्वायर की तरफ, इसको उधर ले जाएंगे तो ये आ जाएगा e to the power minus mod x, इसको ऊपर ले आइए तो ये बन जाएगा e to the power mod x. Clear है? तो देखिए अपन इन दोनों का ग्राफ बनाएंगे, y बराबर ई स्क्वायर एक्स स्क्वायर और साथ में अपन ग्राफ बनाएंगे y बराबर e की पावर मॉड x का। ठीक है, y1 and y2। ठीक है, और दोनों ग्राफ जितने पॉइंट पे कट करेंगे उतने ही अपने पास में दोनों के मूलों की संख्या होगी। आइए देखते हैं कैसे बनाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं y बराबर e की पावर मॉड x का ग्राफ कैसे बनाते हैं। देखो तो हम सबको पता होता है कि e की पावर x का ग्राफ कैसा होता है। तो जब भी x के ऊपर मॉड लग जाए तो आपको सिर्फ जीरो से आगे का ग्राफ बनाना होता है, ठीक है ना, पीछे वाला ग्राफ नहीं बनाना। तो टोटल ग्राफ आपका नीचे से शुरू होता है, बट यहां से यहां तक आपको ग्राफ नहीं बनाना है, इसके आगे से शुरू करके आपको इस तरीके से ऊपर की ओर जाना है। That is graph of e to the power x. ठीक है, अब मोड लगने से क्या होता है कि जैसा ग्राफ राइट हैंड साइड बनता है वैसा ही ग्राफ आपके सामने लेफ्ट हैंड साइड पे बनेगा। क्लियर है सभी को? चलिए, ये तो हो गया आपके पास में y बराबर e की पावर मॉड x। Y बराबर e स्क्वायर एक्स स्क्वायर का ग्राफ कैसा बनेगा? सो that is parabola. ठीक है, e square is a constant, ठीक है ना, x square equal to four a y type का कांस्टेंट है। तो आपको क्या करना है, ये ग्राफ बनाना है। ठीक है, अब देखो यहां पर बहुत सारी चीजें हो सकती है। यहां पर देखो आप अपने ग्राफ को ऐसे भी बना सकते हो, ठीक है ना, एक तरीका तो ये, अगर आप अपने ग्राफ को ऐसे बनाते हो, ठीक है, तो क्या होगा, तो आपको दिखेगा कि एक भी क्रिटिकल पॉइंट नहीं है, ठीक है, मीन्स एक भी नंबर ऑफ सॉल्यूशन नहीं है। अगर आप ऐसा बना देते हो ग्राफ को तो आपको लगेगा कि दो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, ठीक है। और या फिर कुछ बच्चों ऐसे भी ग्राफ बना सकते हैं कि पहले यहाँ से शुरू किया, फिर यहाँ पर इसको कट करके फिर दोबारा कट करवा दिया, इधर से भी इसको कट करवा के फिर दोबारा कट करवा दिया, और बहुत सारे बच्चे तो ऐसे होंगे जो इसको बार बार कट करवाते रहेंगे, ठीक है। लेकिन देखो अब अपने को ध्यान रखना है कि इनमें से कौन सा पॉइंट, कौन सा ग्राफ होगा। इन तीनों में से सिर्फ एक ग्राफ सही होगा, और ऐसा भी नहीं है कि बार बार फिर कट करता रहेगा, क्योंकि ग्राफ एक्सपोनेंशियल ग्राफ की अपनी प्रॉपर्टी होती है, वो बहुत तेजी से इंक्रीज करता है। आप सबको पता होगा कि टू की एक्स की पावर, एक तो आप टू निकाल रहे हो, एक आप टू की पावर एक्स निकाल रहे हो, कौन सा नंबर ज्यादा बड़ा होगा सबको पता होगा, एक्सपोनेंशियल बहुत तेजी से इंक्रीज होता है। तो चलिए अपन राइट ग्राफ बनाते हैं कि कौन सा बनेगा इन तीनों में से, और कैसे पता चलता है कि कौन सा बनने वाला है। क्लियर है? चलिए, तो आपको क्या करना होता है, आपको सबसे पहले तो ये बना लीजिए पहले वाला ग्राफ, कौन सा, ई की पावर, ई की पावर मॉड एक्स का, ठीक है। इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, इस ग्राफ को पहले बना लो। अब दूसरे वाले के लिए देखो अपन क्या करेंगे, कुछ पॉइंट्स देखेंगे। अपने को ये तो पता है कि ग्राफ ऐसे जाएगा, बट इसको दो बार कट करेगा, एक बार करेगा, या मतलब करेगा भी नहीं, ऐसा क्या होगा मतलब, है ना, उसको चेक करते हैं। तो देखो ये सबको पता है कि एक्सपोनेंशियली तेजी से बढ़ता है, इसका मतलब ये हुआ कि जब आप इनफाइनाइट की तरफ जाओगे ना तो ये वाला ग्राफ ऊपर रहेगा, एक्स स्क्वायर वाला ग्राफ नीचे रहेगा, है ना। अगर आप इनफाइनाइट पर लिमिट की बात करें तो ई की पावर इनफाइनाइट की लिमिट ज्यादा होगी compare to e square x square. Exponential बहुत तेजी से इंक्रीज करते हैं, ठीक है। तो अब ये तो पता चल गया कि लास्ट में तो ये ऊपर रहेगा, लेकिन क्या कभी बीच में कट करेगा क्या? तो अगर ये कभी भी कट करता है तो बच्चों हमेशा जीरो के आसपास के जो पॉइंट्स होते हैं वहीं पर कहीं पर कट करता है। तो आपको चेक करना है कि इसका अगला पॉइंट, ऐसा पॉइंट लीजिए जिसमें आप वैल्यूज निकाल सके। तो इधर एक पॉइंट लिया माइनस वन, एक पॉइंट लिया मैंने वन, ठीक है। देखो माइनस वन के ऊपर ये जो होगा ये कितना होगा, वाई टू, या वन के ऊपर ये दोनों वन या माइनस वन दोनों पे ई होगा, और इसकी वैल्यू कितनी होगी बच्चों, इसकी वैल्यू होगी ई स्क्वायर। तो इसकी वैल्यू ई स्क्वायर आ रही है, बट इसकी वैल्यू ई आ रही है, दोनों में से कौन सा नंबर ज्यादा है, ई स्क्वायर ज्यादा है। Means x equal to one पर ये ग्राफ ऊपर होगा इसके कंपेरेटिव में। इसका मतलब ये हुआ कि वन के ऊपर ये ग्राफ, यहाँ पर इसकी वैल्यू अगर ई आ रही है x equal to one पर, तो ये ई स्क्वायर ये ऊपर होगा, मीन्स ये इसको यहाँ पर एक बार कट कर जाएगा। क्लियर है सभी को? और इसके बाद में आपको पता है कि जैसे ही ये आगे जाएगा, ठीक है, तो आगे चल करके ये दोबारा इसको किसी एक पॉइंट पर कट दोबारा करेगा। क्यों? क्योंकि फाइनली e की पावर x वाला ग्राफ ऊपर होगा, ठीक है ना, आगे चल करके तो ये e की पावर x वाला ग्राफ ऊपर चला जाएगा। तो इधर दो पॉइंट पे कट कर रहा है तो इधर भी दो पॉइंट पे कट करेगा। तो इसके जो टोटल नंबर ऑफ सॉल्यूशंस होंगे वो कितने हो जाएंगे आपके पास में, फोर हो जाएंगे। क्लियर है? और कभी भी ऐसा नहीं कि एक बार यहाँ पर कट करके अब दोबारा इसको कट कर सकता है, ऐसा कभी नहीं होगा, ठीक है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि एक बार कट करके दोबारा कट कर जाए, लेकिन एक बार इसके बाहर निकल गया अगर ऊपर चल करके तो फिर दोबारा कभी कट नहीं करेगा। क्लियर है सबको? तो इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशंस आएंगे आपके, वो कितना आएंगे बच्चों, फोर आएंगे।
क्लियर? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। क्वेश्चन नंबर फोर देखो हमारे पास में किस चीज से रिलेटेड है, that will be integration. ठीक है, इंटीग्रेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस काफी सारे पूछे जाते हैं, आप सबको पता होगा। तो खासकर डेफिनेट इंटीग्रेशन वाले में ज़्यादा पूछे जाते हैं इसके कंपैरेटिव में। चलिए अपन बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन के बारे में कि इसको कैसे सॉल्व करना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर ये जो आपको एक्सप्रेशन दिया गया है इसके अंदर सबसे पहली टर्म है आपके सामने x की पावर फोर प्लस वन, तो इसको आप लिख सकते हैं इसके अंदर आगे चल करके टू एक्स स्क्वायर एड कर सकते हैं और टू एक्स स्क्वायर सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। अच्छा, ऐसा क्यों किया हमने? क्योंकि नीचे हमें एक ऐसा फैक्टर दिया गया है एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर। ठीक है, और इसके अंदर दो टर्म आ रही है एक्स की पावर फोर प्लस वन, तो जो रिमेनिंग टर्म है वो हमने इसमें ऐड कर दी और सब्ट्रैक्ट कर दी। इससे क्या हुआ, इससे ये बन गया एक्स स्क्वायर प्लस वन का whole square minus two x square, और इसको इंडिविजुअली डिवाइड कर दिया दोनों को, एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर और x into x square plus one का होल स्क्वायर, और दोनों को इंटीग्रेट कर देंगे अब। ठीक है, तो देखो अब इससे ये कट जाएगा और इसमें x से x cut जाएगा। ठीक है, तो ये वाला जो पार्ट है ना दूसरा वाला, इसमें x square को क्या सब्स्टिट्यूट कर देंगे, t, तो x dx कितना आ जाएगा, टू एक्स डी एक्स बराबर dt, और ऊपर टू एक्स डी एक्स ही बचा है अपने पास में। ठीक है ना, इसके मल्टीप्लाई में भी dx, तो यहाँ तो ये कट गया, तो इधर तो बचेगा हमारे पास में simple one by x into d x. ठीक है, और दूसरे वाले के अंदर अगर आप सब्स्टिट्यूशन करोगे तो इसके बाद में ये बचेगा आपके पास d t divide by t square, है ना, एक्स स्क्वायर प्लस वन पूरे को ही क्या कर लें आप, एक्स स्क्वायर प्लस वन पूरे को क्या कर लिया, टी पुट कर लिया। ठीक है, तो x two x into d x कितना आ गया, डी टी। इसका integration l n x minus one upon t square का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस वन बाई टी। जब यहाँ minus one by t put करोगे तो वो हो जाएगा one by t plus c. T की वैल्यू वापस पुट कर दो, that is one upon x square plus one, ठीक है, और प्लस सी। आगे आपको दे रखा है कि इंटीग्रेशन किस फॉर्मेट में, ए इसका एल एन मॉड एक्स लिखते हैं अपन लोग, L L n mod x plus b upon one plus x square plus c. तो इसका मल्टीप्लीकेशन में ए बी कितना है आपके पास वन और बी भी कितना है वन। सो आपसे क्या पूछा है, ए प्लस बी किसके बराबर होगा, सी यहाँ पर समाकलन नियतांक आपको दिया गया है, constant of integration. So a plus b का जो मान आएगा वो आ जाएगा हमारे पास में कितना, टू। क्लियर है सभी को? तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। आगे चल लेते हैं और बात कर लेते हैं अपने इस पेपर के लास्ट क्वेश्चन के बारे में। क्या है देखो इसके अंदर, इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है देखो, एक सेकेंड, इस क्वेश्चन के अंदर e की power three x x cube minus two x square plus five बराबर ये इंटीग्रेशन दे रखा है। मीन्स e की पावर वाला जो है वो हमारे पास में क्वेश्चन है। तो जनरली देखो ऐसा क्वेश्चन आता है तो हम क्या करते हैं, इसको f x plus f dash x के फॉर्मेट में बना लेते हैं। लेकिन उसके पहले हमें एक काम भी करना होता है, और वो क्या काम करना होता है, तो e की पावर वाला जो भी फॉर्मेट है उसमें सिर्फ e की पावर x का होना चाहिए, ठीक है ना, उसके साथ में कांस्टेंट नहीं चाहिए कुछ। तो सबसे पहले हमें इसमें सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा, हमारा जो थ्री एक्स है इसको सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा टी। तो यहाँ से डी एक्स बराबर भी कितना आ जाएगा, डी टी बाई थ्री, और x बराबर भी कितना आ जाएगा, टी बाई थ्री, ठीक है। ये दोनों चीजें इसमें सब्स्टिट्यूट करते हैं, देखो क्या आएगा, इंटीग्रेशन ऑफ ई की पावर टी, ये बन जाएगा हमारे पास में, x को सब्स्टिट्यूट करोगे तो t cube by twenty seven minus two t square by nine और साथ में बन जाएगा प्लस फाइव, और डी एक्स की जगह पुट करेंगे d t by three, clear. तो इसके बाद में फिर आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं ई की पावर टी, ठीक है। और यहाँ पर है देखो टी क्यूब बाई, इस थ्री को अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा eighty one minus two t square by twenty seven और प्लस फाइव बाई थ्री, ऐसा हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें चाहो तो आप एलसीएम ले सकते हो और चाहो तो सीधा सोल्व कर सकते हो, वो आपके ऊपर है आप कैसा सोल्व कैसे करना चाहते हो। मैं डायरेक्ट कर रहा हूं, ठीक है, आप लोग थोड़ा ध्यान से देखिएगा इसको क्या करना है। देखो e की पावर t, सबसे पहले पहला जो फैक्टर है वो है t cube by eighty one, तो इसका डिफ्रेंशिएशन चाहिए हमें साथ में इसको इंटीग्रेट करने के लिए। तो इसका डिफ्रेंशिएशन अगर करेंगे अपन तो कितना आएगा, three t square by eighty one, three cut जाएगा और ये आ जाएगा t square by twenty seven, ठीक है। ये पहला फैक्टर बन गया। इसमें ये तो अपने को दे रखा था बट ये हमने खुद अपनी तरफ से लिखा है plus t square by twenty seven, तो हमें इतना ही सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, इतना ही सब्ट्रैक्ट करना है means minus t square by twenty seven और minus two t square by twenty seven. ध्यान से देखना, हम अपनी तरफ से करेंगे minus t square upon twenty seven और हमें पहले से दिया गया है minus two t square upon twenty seven, दोनों को सिंप्लीफाई करोगे तो minus three t square upon seven means minus t square by nine. ये अभी भी रिमेनिंग हमारे पास बचा हुआ है, तो इसको लेते हैं अपन अगले फैक्टर में, that is minus t square upon कितना, नाइन, ठीक है। अब इसके अंदर फिर इसका डिफ्रेंशिएशन क्या करेंगे बच्चों, इसका डिफ्रेंशिएशन चाहिए तो उसको लिखा तो that is minus two t upon nine, ये दूसरा फैक्टर हो गया। अब हमने यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर हमने कर दिया minus two t upon nine, तो हमें इतना ही क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि ये तो हमारे पास में बचा हुआ था बट ये हमने अपनी तरफ से किया है। तो ये टर्म हम जब इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि हमारे पास में टी की कोई टर्म पहले से प्रेजेंट नहीं है, तो उसको हमने क्या कर दिया, सीधा लिख दिया टू टी बाई नाइन। अब हमें इसका डिफ्रेंशिएशन चाहिए, इसका डिफ्रेंशिएशन कितना होता है, टू बाई नाइन।
ठीक है। अगेन देखो टू बाई नाइन हमने अपनी तरफ से ऐड किया है यहाँ पर, ठीक है ना, क्योंकि टू बाई नाइन नहीं वहां पर फाइव बाई थ्री था, तो इतना ही हमें क्या करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो लास्ट टर्म हो जाएगी आपके सामने five by three minus two by nine, और फिर इस ब्रैकेट को बंद कर दीजिए इंटू डी टी। क्लियर है आप सबको? अब देखो हमारे पास में ये आ गया एक्सप्रेशन, और इस एक्सप्रेशन को हम बहुत ही आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हैं, आप सबको पता होगा, ठीक है। ये जो है हमारे पास में एक्सप्रेशन, इसके अंदर अगर मैं इस वाली टर्म को, ठीक है, अगर f मान लेता हूं पहले वाली को, तो ये इसका डिफरेंशिएशन है f डैश, क्योंकि मैंने सारी लिखी इसी तरीके से। सिमिलरली यहाँ पर अगर इसको मैं g मान लेता हूं तो ये g डैश, इसको h मान लिया तो ये h डैश, इसको कुछ l मान लिया तो ये कितना हो गया l डैश, ठीक है ना, अलग अलग फंक्शन है। अच्छा ये तो पूरा L है और इसका जो डिफरेंशिएशन होगा वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा L डैश, ठीक है। चलो अब इसका इंटीग्रेशन का फॉर्मूला क्या होता है हम सबको पता है, दैट इज ई की पावर t इंटू एफ आता है, एफ डैश हट जाता है, तो एफ कितना है हमारे पास में t cube by eighty one. ऐसे दूसरे वाले में जी कितना है minus t square upon nine, और अगले वाले के अंदर आपके पास में एच कितना है that is two t upon nine, ठीक है। और लास्ट में इसको ऐड करें अगर, एलसीएम कितना आएगा nine, fifteen minus two that is thirteen by nine, thirteen by nine, ये हो जाएगा अपने पास में आंसर। इसमें t को वापस सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा हमें, t को क्या पुट करेंगे, t बराबर कितना हो जाएगा थ्री एक्स, t को थ्री एक्स पुट करोगे तो e की पावर थ्री एक्स, यहाँ पुट करोगे थ्री एक्स तो ट्वेंटी सेवन आएगा, ये कट जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स क्यूब बाई थ्री। यहाँ थ्री एक्स पुट करोगे तो नाइन से नाइन पूरा कट जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ थ्री एक्स पुट करोगे तो एक थ्री कट जाएगा, टू बाई थ्री एक्स बचेगा, और यहाँ पुट करने की जरूरत नहीं है, थर्टीन बाई नाइन। तो ये फॉर्मेट हमारे पास में आ जाएगा। और ये फॉर्मेट आने के बाद में इसके अंदर देखो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम फिर से वापस जो हमसे पूछा गया है ए बी और सी क्या है, यहाँ पर ए बी और C, x cube x square और एक्स के कोएफिशिएंट्स है, तो उनको हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। A plus B plus C पूछा है, one by three minus one plus two by three, और अगर हम आप इन सबको जोड़ोगे तो आपका आंसर कितना आने वाला है जीरो। तो इसका जो आंसर है आपके पास में वो भरना है आपको जीरो जीरो। क्लियर है? तो ये था बच्चों आपका JEE Mains का पेपर और उसका कंप्लीट सॉल्यूशन। फिर भी अगर इसमें आपको कभी कोई भी डाउट है किसी भी टाइप का, या तो आप इसको दोबारा रिवाइज करके देख सकते हो, या फिर आकर के अपने डाउट क्लास में अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। क्लियर है? Okay, thank you very much.